बट मुजफ्फरनगर में भी communal violence बहुत बड़ा हुआ, एक पोग्रोम हुआ, दिल्ली में भी हुआ, और दोनों जगह एक सो कॉल्ड सेकुलर विचारधारा रखने वाली पार्टियां थी।
जब कुछ घंटों से ज़्यादा, 24 घंटे से ज़्यादा बिल्कुल कोई भी सांप्रदायिक हिंसा चलती है, उसका एक ही कारण है कि सरकार चाहती है। हाँ, वाजपेयी साहब के पास मैं गया और इसलिए कई लोग कहते हैं कि बहुत उदार थे, मैं तो सहमत नहीं हूँ।
जी।
नेली में उनकी क्या भूमिका थी हम लोग सब जानते हैं।
जी। जी। What makes Gujarat model unique in the history of independent India?
तीन चीज़ें ज़रूरी हैं, एक जिसको हम दंगा कहते हैं उसके होने के लिए, नफरत का उत्पादन, हिंसा का प्रायोजन और सरकार की सहमति।
हम्म। हम्म।
क्योंकि बाबरी मस्जिद एक पुराना मस्जिद ही नहीं था, बल्कि एक, एक, एक प्रतीक था उस वादा का कि हर मज़हब के लोगों को बराबर के हक। बहुत चीज़ों में राहुल गांधी सही कर रहे हैं, लेकिन मैंने नोट किया कि वो हर चीज़ की बात करते हैं लेकिन मुसलमानों की बात नहीं करते हैं।
हम्म। आपने इंडियन एक्सप्रेस में वो आर्टिकल लिखा जो सोनिया सैडली, वो जब जबकि सोनिया गांधी ये बोलती हैं कि शायद इस वजह से हम हार गए क्योंकि हमें मुस्लिम अपीजमेंट की पार्टी की तरह देखा जाने लगा है।
उस लेख को लेके बहुत बड़ी बहस छिड़ी। मेरे बहुत अच्छे पुराने दोस्त और देश के प्रमुख चिंतक भी हैं Ramachandra Guha. My solidarity with you cannot be based on my condition of your good behaviour by my definition. मुझे लग रहा है कि आज हम ऑलरेडी उस जगह में पहुंच गए हैं जहां मुसलमान अब इस देश में हक रखने का हक नहीं रख रहे हैं।
हम्म।
हम चाहें तो बुलडोज़र डाल देंगे, हम चाहेंगे तो हम ऐसा भाषण देंगे कि आपका नरसंहार हो जाए।
In my opinion, in all my readings, what has also failed is the lack of sufficient theorization of the human condition. आज हमारे साथ एक बहुत ही ख़ास मेहमान हैं जो अगर ये कहा जाए कि आज़ाद हिंदुस्तान में हिंदुस्तान की सेकुलरिज्म, उसकी प्लूरलिटी और उसकी जो इक्वलिटी का जो एक पूरा फैब्रिक है और उसकी इमेजिनेशन है, उसके लिए काम करने के लिए, उसके लिए सैक्रिफाइस देने के लिए और उसके लिए इंस्टीट्यूशंस बिल्ड करने के लिए अगर किसी का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है तो मुझे लगता है उन लोगों में से, कुछ लोगों में से डॉक्टर Harsh Mander का भी नाम ज़रूर आएगा। और बहुत बहुत आपका खैर मकदम है डॉक्टर साहब। पहले तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि आप एक कॉन्टेक्स्ट में, आ, हम सब एक कॉन्टेक्स्ट में एग्जिस्ट करते हैं, तो आपकी फैमिली बैकग्राउंड, Partition और आपकी जो आ, ये गवर्नमेंट में आपकी जो आईएएस ऑफिसर एडमिनिस्ट्रेटिव पोजीशन थी, उसकी जर्नी पे हल्का सा आप थोड़ी रोशनी डालें तो। और उस पर थोड़ा ये फोकस मैं चाहूँगा कि जो आपका आइडिया ऑफ India है, जिसके साथ आप आ, परवरिश हुई या आपने जो उसको अपनी जवानी में अपने कैरेक्टर में ढाला, उसके नज़रिए से थोड़ा एक्सप्लोर कीजिए।
देखिए अली, मैं, मेरे माता पिता उस इलाके, हिंदुस्तान के उस इलाके में बड़े हुए, जो आज पाकिस्तान में है, रावलपिंडी के आसपास बड़े हुए थे। और Partition जब हुआ था तो बहुत हिंसा के बीच में से वो मेरा जो बड़ा परिवार है वो निकले। पिताजी उस वक्त आर्मी में आ गए थे, बाद में civil service में आए। लेकिन जिस तरह का जुल्म, हिंसा उस वक्त हुआ, उसको बहुत बहुत नज़दीकी से मेरे परिवार ने भी झेला। मेरा जन्म सात आठ साल आज़ादी के बाद हुआ। उस वक्त नेहरू जी ने चाहा था कि फ्रंटियर एरियाज़ में ऐसे प्रशासकों को चुना जाए जो एक संवेदनशील और सम्मान के साथ उन इलाकों में प्रवेश करें। तो उन्होंने ख़ास करके एक एडमिनिस्ट्रेटिव टीम तैयार किया था। तो नेहरू जी के साथ बहुत नज़दीकी से पिताजी ने काम किया। और जो आज अरुणाचल जिसको कहते हैं नीफा, उस वक्त तो मेरा जन्म शिलोंग में हुआ था, जो अनडिवाइडेड असम, जिसमें ये सारे स्टेट्स जो आज स्टेट्स हैं उसका हिस्सा रहते थे। और मैं मैं चार साल का था जब बॉमडीला में डिस्ट्रिक्ट हेड थे और दलाई लामा का वो एस्केप हो रहे थे चीन से।
हम्म।
तो पिताजी की ज़िम्मेदारी हुई कि उनको वहाँ बॉर्डर में मिलना और सुरक्षा से लाना।
अच्छा जी।
और पहले पहली जगह जहाँ पे वो रहे वो मेरे पिताजी के घर में ही रहे। मैं चार साल का था, उनके गोद में खेलता रहा, लगभग एक हफ़्ता वो रहे।
अच्छा जी। ये तब की बात है जब चाइना तिब्बत को
1959। तो उनका और मेरे पिताजी वो हमेशा कहते थे कि हिंदुस्तान में मेरे मेरे पहले दोस्त वही थे।
दलाई लामा।
दलाई लामा कहते थे कि पिताजी उनके उनके पहले दोस्त थे।
जी। अच्छा वो जी हाँ, इंटरेस्टिंग।
तो और आज तक भी रिश्ता बनाए रखे जब तक पिताजी ज़िंदा थे, और बहुत कुछ उनसे भी सीखा हूँ। तो मैं बड़ा हुआ बोर्डिंग स्कूल्स वगैरह में, क्योंकि पिताजी बहुत रिमोट इलाकों में रहे। लेकिन आज जब मैं उस बचपन को याद करता हूँ तो मैं, मेरा ग्रैंडसन है, मेरी बेटी का लड़का, वो पाँच छः साल का है। मैं देखता हूँ कि मैं जिस हिंदुस्तान में बड़ा हुआ और जिसमें वो बड़ा हो रहे हैं, बहुत फ़र्क था। हालांकि हम Partition के फैमिली के थे, लेकिन कभी भी कभी भी मुझे याद नहीं है कि कहीं भी नफ़रत की बात मैंने अपने माँ बाप से सुनी। मेयो कॉलेज एक बहुत एलीट टाइप स्कूल था, उसमें और प्रॉब्लम ज़रूर थे, लेकिन अब मैं याद करता हूँ मेरे ब्रिटिश प्रिंसिपल थे और हमारे स्कूल का जो मेन प्रार्थना थी वो वो वो, वो लब पे आती है दुआ।
<laughs> जी। दुआ बन के।
तो एक अलग वक्त था। मैं जब सेंट स्टीफेंस में मैंने ज्वाइन किया बैचलर्स के लिए, तो आज बहुत सारे लोग जो पब्लिक लाइफ में हैं वो उस वक्त साथ में थे, दोस्त थे, जैसे शशि थरूर मेरे अगले कमरे में थे और हम लोग लाइफ लॉन्ग दोस्त रहे हैं।
अच्छा, जी।
राम गुहा थे, अमिताभ घोष थे, लेकिन और लोग भी थे, चंदन मित्रा भी थे और, और तो इंटरेस्टिंग जब हम देखते हैं। लेकिन हालांकि वो एक बहुत एलीट, उस वक्त बहुत ज़्यादा एलीट एक जगह थी, लेकिन मेरी जो यादें हैं कॉलेज की कि हम लोग बस इसी पे बात चलती थी कि हम कैसा बेहतर देश बनाएंगे
हम्म।
और बन बनेगा, देश बेहतर होगा, उसमें समानता आएगी, उसमें मोहब्बत और गहरा होगा और अभी होगा और हम उस बदलाव के का हिस्सा रहेंगे।
हिस्सा बने।
तो आदर्श आदर्शों का वक्त था जिसमें मैं बड़ा हुआ।
कोई एक ऐसी ख़ास विचारधारा जिसका आपके ऊपर असर हो?
कई बार लोग कहते हैं गांधी गांधी जी का बहुत मेरा मुझ पर असर रहा है, लेकिन अंबेडकर का भी बहुत असर रहा है, मार्क्स का बहुत असर रहा है और अलग-अलग धाराओं से मैं मैं एक एक मानवतावादी समाजवाद पे मेरा यकीन रहा है।
असर।
लेकिन वही जब मैं अपने छोटे बेटे ग्रैंडसन को देखता हूँ, मैं मुझे याद है मैं दस दस साल का था, क्योंकि हम, मेरा सिख परिवार में जन्म हुआ है, तो एक पूजा का कमरा रहता है जब तक मेरे माँ बाप ज़िंदा थे, तो उसमें गुरु ग्रंथ साहब रखा जाता है। तो मैं, मैं क्या मैं दस साल की उम्र रहा होगा, मैंने कहा मुझे ये अधूरा सा लग रहा है, और मैं कहीं से एक, एक अल्लाह का वो लाया और मैंने रखा, एक क्रॉस लाया और कृष्ण और राम की बुद्धा, दस एक साल का रहा होऊंगा।
हम्म। हम्म। आपकी क्या एज रही थी जब? अच्छा, बहुत यंग। जी।
और मेरे माँ बाप ने मतलब बिना किसी झिझक के उसको स्वीकारा।
हम्म।
और नब्बे साल के, बानवे साल की उम्र में जब मेरे पिताजी अभी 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 गुजरे हैं, तब तक हमारे प्रार्थना का कमरा वैसा ही था जिसमें अल्लाह भी थे और क्रॉस भी था और बुद्धा भी थे और रामकृष्ण भी थे और गुरु नानक भी थे।
हम्म।
मैं अपने ग्रैंडसन को देखता हूँ और वो जिस तरह से हम सिर्फ आदर्शों की बात सु, सुनते थे, सोचते थे, वो नफ़रत की ही बात वो सुन रहे हैं, समझ रहे हैं। मतलब एक्सटेंडेड परिवार में आजकल जिस तरह की बातें होती हैं वो वो सुन, सुन, सुनेंगे। सोशल मीडिया जैसे वो समझ रहे हैं, अपने क्लास में साथ में पढ़ने वाले साथियों से, हमारे नेताओं से,
हम्म। हम्म, जी।
तो एक बहुत अलग हिंदुस्तान में आज नौजवान बड़े हो रहे हैं और जिनमें ये विश्वास, जैसे मैं कह रहा था, हमें जो विश्वास था कॉलेज में कि कि बेहतर दुनिया संभव है और हमें हम उसे उसको बनाने में हमारा हमारी भी हिस्सा रहेगी। और जहाँ पे मज़हब का मुझे दूर तक भी याद नहीं है कि कोई फ़र्क पड़ा कि कोई मुसलमान है या कोई क्रिश्चियन है या कोई हिंदू है। ये बस एक चीज़ है कि मुझे लगता है कि हम लोग जाति की जो असमानता है उसको हम समझ नहीं पाए, क्योंकि मतलब जो शोषित जातियों के लोग शायद हमारे स्कूल कॉलेज में ही नहीं थे।
हाँ, हाँ।
लेकिन आ, बाकी जो जो समाज में दरारें हैं वो हमें बिल्कुल हम महसूस नहीं करते थे।
आपकी पूरा जो आप एक्सपीरियंस मुझे बता रहे हैं, मैं जब अपनी बचपने को याद कर रहा हूँ तो पूरी तस्वीर मुझे अपने ऊपर ढलती हुई इसलिए नज़र आ रही है क्योंकि मैं भी एक ऐसे स्कूल में पढ़ा जो एक ब्रिटिशर, हालांकि छोटा सहारनपुर शहर है, वहाँ पे जो हमारी प्रिंसिपल थी उनके हस्बैंड ब्रिटिशर थे, उन्होंने हमें अंग्रेज़ी पढ़ाई, वो उर्दू भी जानते थे, उन्होंने हमें हिस्ट्री भी पढ़ाई और एक कॉन्वेंट सेटिंग का स्कूल था, हालांकि प्रॉपर कॉन्वेंट नहीं था, प्राइवेट था, बट एक उसी तरह की सेटिंग में था और उसमें हमारे हर तरह के दोस्त थे।
<laughs> अच्छा। हम्म। हम्म। हम्म।
Even though my father is an Islamic scholar, मुझे आज तक याद नहीं है 2014 में पहली बार इलेक्शन से पहले मुझे आरएसएस और BJP का mindset, I mean because we are a different generation, तो कहीं ना कहीं ऑफ कोर्स ये सारी चीज़ें अंडरग्राउंड चल रही थी, ऐसा नहीं है, लेकिन वो पब्लिक लाइफ में हमारे अपने दोस्तों में उस तरह से मैनिफेस्ट नहीं थी।
हम्म। जी। हम्म।
इवन नाइन्टीज़ का बॉन्ड हूँ मैं और आप फिफ्टीज़ के हैं, तो इसका मतलब एक लंबा वक्फा हिंदुस्तान में ऐसा भी गुजरा है कि जिसमें
हम्म, हम्म, अगर दिल में बात नफरत की होती भी तो कहने कहने में झिझक थी।
हम्म, अंदर झिझक होते थे। जी जी।
अब उल्टा है, अब मोहब्बत की बात करने में लोग झिझक रहे हैं।
झिझकते हैं कि कहीं जी।
जी जी जी।
तो आ, आपने ये सर्विसेज ज्वाइन करी, तो सर्विसेज आपने क्या सोच के ज्वाइन करी थी और उसमें आपका क्या एक्सपीरियंस रहा?
मैं पिताजी की की इच्छा शुरू से थी, वो आईएएस अफसर थे, वो चाहते थे उनका बेटा भी आईएएस अफसर बने।
है
लेकिन मैंने कहा था कि मैं अपना फ़ैसला खुद लूँगा और अपना सेंट स्टीफन से बीए करके मैं दिल्ली स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स में गया। लेकिन वहाँ मतलब आधा आधी एक साल गुजरने के बाद मुझे लगा कि जो मैं सीखना चाह रहा हूँ मैं यहाँ नहीं सीख पा रहा हूँ। मुझे अपने देश के बारे में, देश के लोगों के बारे में, देश की समस्याओं के बारे में जानना है। तो मैंने तीन चार साल बस गांव घूमता रहा।
अच्छा, जी।
आ, मेरा मेरा अपना जैसे Nehru ji discovery of India, मेरा भी डिस्कवरी ऑफ India का वक्त था।
जी, जी। आपकी क्या एज थी उस टाइम पे?
मैं बीस साल का रहा।
बीस साल। मैं बार-बार आपकी एज इसलिए देख रहा हूँ कि मैं आपकी जर्नी देखना चाह रहा हूँ कि कब आप
हाँ। जी। तो मेरे माँ बाप चिंतित थे, लेकिन एक इजाज़त भी दी उन्होंने।
हम्म।
और गांधीवादी संस्थाओं, गांधी पीस फाउंडेशन से जुड़ के जहाँ भी उस वक्त फिर भी गांधी आश्रम अलग अलग जगह होते थे, तो एक में जाता था, दूसरे में जाता था, बीच में कभी ट्रक में, कहीं बस में, किसी तरह से पैदल घूमता रहा।
हम्म। हम्म।
मुझे लगता था कि वैल्यूज़ जो जो आदर्श हैं वो सही हैं, पर अपने देश को मैं अच्छी तरह से जानता नहीं हूँ।
हम्म।
बहुत एक सुरक्षित एलीट किस्म के अपब्रिंगिंग से मैं निकलना चाह रहा था।
हम्म। हम्म। जैसे जब गांधी साउथ अफ्रीका से आए तो उन्होंने सबसे पहले ये ओके कि कनेक्ट हों, अ, ये समझा उन्होंने ज़रूरी है।
<laughs> ये ज़रूरी ज़रूरी समझा है। और मैं वो मेरी शिक्षा का सबसे अच्छा वक्त रहा।
हम्म।
और और उस उस दौर में तीन चार सालों में मैंने फाइनली तय किया कि मैं सरकार का हिस्सा होना चाहता हूँ, क्योंकि मैंने देखा कि जो सरकारी अधिकारी है उसका कितना असर जो सबसे अंतिम व्यक्ति की ज़िंदगी पे पड़ सकता है।
हम्म।
और तो तब मैंने फैसला किया, बहुत जल्दी परीक्षा दी, पास हो गया।
तो सोसाइटी में चेंज लाना अपने आदर्शों की हिसाब से, वो आपकी वजह बनी कि आप एक सरकार में ए-, एक एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर की तरह जुड़े।
जी। जुड़ा मैं।
जी। तो आप अक्सर अपने वर्क्स में, किताबों में, लेक्चर्स में, अ, ये बताते हैं कि भाई जब आप एज एन एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर, जब जब आपकी जहाँ जहाँ ड्यूटीज़ थी उन दौरान पे कई जगहों पे दंगे भी होते रहे, तो आपने बहुत करीब से उनको देखा, मैनेज किया।
जी।
और क्या मैं एक तो सवाल पूछना चाहता हूँ, क्योंकि लोग ये जानते हैं कि गुजरात के जब दंगों के बाद आप गए और वहाँ से आपका एक बहुत, अ, मैसिव चेंज आया आपकी लाइफ में, बट क्या उससे पहले भी आप, अ, rehabilitation, relief में, specially when you were part of your, uh, services, आप क्या करते रहते थे?
नहीं, बहुत नज़दीकी से मुझे लगता है कि आ, मैं अपने आ, वो पंद्रह बीस साल जो मैं सर्विस में रहा उसमें देखता हूँ, छः ज़िलों में कलेक्टर रहा, आ, लेकिन उस दौरान मैं कलेक्टर रहा जब जब देश में ये ये जो दरार आज हम देख रहे हैं वो बनने शुरू हो गए थे बहुत साल।
हम्म। ये कौन सा, अ, डेकेड है आपसे?
ये eighties eighties and early nineties.
एटीज़ में आप, Early nineties. और किन इलाकों में आपने जो आप छह डिस्ट्रिक्ट बोल रहे हैं?
मैं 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 मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ में कलेक्टर रहा।
मोटा मोटा। हाँ, और मध्य प्रदेश आज की डेट में is a seat of a lot of वो, तो जी।
या मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ एक ही प्रदेश होता था।
जी, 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 जी।
When I look back उन सालों में बहुत ज़्यादा प्रभाव मुझे मेरे बाद की ज़िंदगी में कुछ चीज़ों का रहा। सबसे ज़्यादा दंगों को देख दे और उनके हैंडल करने में और जातीय समानता को देखने में जो कुष्ठ रोगी थे, बेघर लोग थे, उनके हालात को देखने में। लेकिन जो आपने कहा, सबसे पहले चौरासी में मैं इंदौर में पोस्टेड था। बहुत यंग ऑफिसर था, बहुत आ, मैं एडिशनल कलेक्टर होता है जो कलेक्टर के अधीन रहते हैं। और उस वक्त अचानक एक दिन मिसेस गांधी की, की हत्या हुई और आ, हमारे अगले दिन सुबह सुबह हमारे जो कलेक्टर डीएम और एसपी थे, मैं उनका नाम नहीं लूँगा, बहुत जाने माने थे, आ, उन्होंने हम हम सबको इकट्ठा किया सुबह छः बजे और कहा कि मेरे स्पष्ट आदेश के बिना कोई फोर्स का इस्तेमाल नहीं होना होगा। और फिर वो गायब हो गए।
हम्म।
और वो वक्त था जब मोबाइल फ़ोन वगैरह तो दूर, मतलब आपको ऑपरेटर को कांटेक्ट करना था और किसी को ढूंढते, पता ही नहीं कहाँ चले गए।
हम्म। हम्म।
तो काफ़ी वक्त लगता है दंगा को वो प्लान करने में।
हम्म।
तो लगभग बारह बजे दोपहर को हिंसा शुरू हुई।
हम्म।
और आ, मैंने कल्पना भी नहीं की थी कि मैं ऐसा देखूंगा।
हम्म।
मतलब कहाँ कोई कल्पना कर सकता है कि लोगों के ऊपर वो टायर, जलता हुआ टायर डालें और वो आग में कूद रहे हैं।
हम्म। हम्म।
आ, हम भूल जाते हैं एक्चुअली उस दौर में, क्योंकि जो आज मुसलमानों के साथ हो रहा है वो उस दौरा दौरान एक और कम्युनिटी के साथ जैसे हुआ।
जी, जी।
और मैं फोर्स को बोलता रहा कि आप लाठीचार्ज करिए, भीड़ को हटाइए, ये करिए, हमें आदेश है, हमें कुछ नहीं करना। और ये एक्चुअली हर जिस तथाकथित जिसको हम दंगा कहते हैं, हर दंगे की कहानी अगर गहराई में जाए तो ये बात, we have orders not to act, हमें आदेश है, हमें कुछ नहीं करना है, वो मैंने सीधा देखा।
हम्म। हम्म।
एक आध घंटे इसको देखते हुए मैंने कहा मैं तो इसको मतलब सहन ही नहीं हो रहा है, तो मुझे क्या, मेरे क्या अधिकार हैं इस वक्त में। और कानून बहुत क्लियरली कहता है कि सीनियर मोस्ट मैजिस्ट्रेट जो मौके में है वो आर्मी को भी बुला सकता है। ये जो लोग कहते हैं कि हमने मुख्यमंत्री से पूछा फलां, किसी से आपको पूछने की ज़रूरत हंड्रेड परसेंट है।
आपके पास डिसीजन मेकिंग पावर है। जी।
और इंदौर के पास महू कंटोनमेंट है, लगभग एक घंटा की दूरी पे।
हम्म।
तो मैंने आ, कहा कि मैं तो बुलाऊंगा क्योंकि मेरे मैं सीनियर मोस्ट मैजिस्ट्रेट हूँ, मैं डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट पता नहीं कहाँ है।
हम्म।
मैंने जनरल को वहाँ फ़ोन किया, मैंने कहा सर आप आएँ तुरंत पूरे फोर्स लेके। तो उन्होंने कहा कि क्या आप इसको राइटिंग में देने के लिए तैयार हैं? मैंने कहा पूरी तरह से।
हम्म। हम्म।
उन्होंने कहा मैं तो इंतज़ार कर रहा था कोई मुझे आदेश दे, मेरी पूरी तैयारी है।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
और पूरे कॉलम्स को लेके बहुत बड़े फ़ौज को वो लाए। उसमें फिर स्ट्रेट फॉरवर्ड ऑर्डर्स थे, आपको हर हालत में कर्फ्यू इम्पोज करना है और शूट एट साइट, वार्निंग दीजिए, फिर शूट एट साइट, कोई सड़क पे नहीं होना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
और फौज को क्लियर ऑर्डर्स थे।
हम्म।
एक डेढ़ घंटा और लगा और टोटल कर्फ्यू इम्पोज हुआ। उनने 25 लोगों को शूट एट साइट किया और पूरा उतना ही बड़ा दंगा था जैसे दिल्ली और बोकारो जैसे जगहों में जहाँ सबसे ज़्यादा बड़ा हुआ था।
हम्म। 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 हम्म।
शुरू से अंत तक सिर्फ छः घंटे और एक नौजवान अधिकारी जिसका कोई अनुभव नहीं है, वो चाहे तो छः घंटों के अंदर बड़ा से बड़ा राइट कंट्रोल कर सकता है।
हम्म। हम्म। राइट कंट्रोल कर सकते हैं।
उस वक्त मैंने सीखा कि जब हम सुनते हैं कि कोई दंगा, और गुजरात में तो घंटों तो दूर, दिनों को दूर, हफ्तों तक, महीनों तक चला।
हम्म।
क्योंकि मैंने उसके बाद तय किया कि हर किस्म का मतलब सबसे बेहतर rehabilitation मैं करूँगा और फिर भी किसी को की इजाज़त की ज़रूरत नहीं थी।
हम्म। हम्म।
और लोगों ने कैंपों में भी कहा कि हम हमें सहन नहीं होता कि हम ऐसे करके हाथ करके खाना खाएं, हमें अब जगह बताइए हम।
हम्म।
और हमने ढूंढा, पावर आपके पास सारे हैं।
हम्म।
एक महीने के अंदर पूरे कैंप खाली हो गए, लोग सेटल हो गए, अपनी नई ज़िंदगी शुरू कर ली।
हम्म। रीसेटल हो गए। हम्म।
और सब वो स्थानीय अधिकारी की अच्छा शक्ति ही काफ़ी थी।
हम्म।
तो 89 में मैं खरगोन ज़िले में कलेक्टर था।
हम्म।
खरगोन बहुत ही कम्युनिटी सेंसिटिव आज तक भी है, अभी अभी घटनाएं होती रहती हैं।
जी, अभी बिल्कुल कुछ साल पहले जी।
खरगोन में उस वक्त एक्चुअली ये राम जन्मभूमि का जो मूवमेंट शुरू हुआ था और वो ईंट लेके निकल के, और जहाँ वो ईंट निकालते थे वहाँ मतलब हिंसा होनी ही थी।
हाँ।
तो आ, हमने वहाँ इंतज़ाम किया, मैंने नफ़रत पूरा बढ़ते हुए देखा, लेकिन किसी एक स्टेज पे किसी ने बम, छोटा सा कंट्री बम फेंका और एक आदमी की हत्या हुई। उससे पूरा दंगा शहर भर में शुरू हो गया।
वो स्टार्ट हो गया, जी।
लेकिन हमारी पूरी तैयारी थी, इतना छोटा शहर था, पंद्रह बीस पच्चीस मिनटों में हम उसको पूरी तरह से रोक पाए।
कंट्रोल कर लिया। जी।
लेकिन उसके बाद उन्नीस दिन उन्नीस रातें हम घर नहीं गए।
हम्म। हम्म।
मैं और हमारे एसपी, बहुत बढ़िया एसपी थे, हम लोग थाने में ही रुकते थे, दो एक घंटा किसी तरह से जूते पहने हुए सो लेते थे और फिर घूमते रहते थे किसी हालत में।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
नहीं हो। बहुत सारी कहानियाँ मैंने इसके बारे में लिखा भी है काफ़ी डिटेल में। और शशि थरूर में दोस्त हैं, उन्होंने जो नॉवल रायट लिखा, एक्चुअली उसी के डिस्क्रिप्शन के बेसिस पे लिखा उन्होंने।
हम्म। अच्छा, जी, जी, जी। हम्म।
पर आ, मैं मतलब एक वाकया बताता हूँ कि उदाहरण के तौर पे एक तो लोग घायल हुए थे और उनको इंदौर भेजा गया था जो नज़दीक था, वहाँ पे वो उनकी जान ख़त्म हो गई एक लड़के का। तो वहाँ के डीएम ने कहा कि हम यहाँ तो इनका अंतिम संस्कार नहीं करेंगे, इससे हिंसा होगी, ये आपकी ज़िम्मेदारी है।
हम्म।
तो वो भेजे यहाँ, हमने उनके परिवार को, माँ बाप को बुलाया और रात कब्रिस्तान में गए और बच्चे का आ, का जब वो दफनाने की तैयारी थी, माँ बहुत रो रही थी।
हम्म।
तो मैंने उनका हाथ पकड़ा और मैंने कहा कि बच्चे को हम लौट लौटा नहीं सकते, लेकिन इंसाफ ज़रूर होने देंगे।
हम्म।
माँ ने कहा कि कुछ नहीं होगा, हर बार यही लोग दंगा करते हैं और और कुछ नहीं होता उनके खिलाफ और फिर वो निकलते हैं, एक बार फिर यही होगा।
हम्म।
तो मैंने उनको कहा कि नहीं, हम इस बच्चे का का शरीर नीचे नहीं डालेंगे।
हम्म। हम्म।
मैंने अपने एसपी को कहा कि सारे लोगों के नाम लिख के और अभी जाके उनको गिरफ्तार करेंगे, माँ को बताएंगे कि सब गिरफ्तार हुए और उसके बाद ही हम बॉडी को नीचे उस पर मिट्टी डालेंगे।
हम्म। हम्म।
और एसपी साहब गए, सब बहुत बड़े नेता थे, सबको गिरफ्तारी हुई उनकी, तब जाके एक हुआ। तो उससे, और उस दिन को मुझे याद है, उस वक्त सिर्फ congress सरकार फिर भी तब तक थी, लेकिन हर स्तर से जितना दबाव कि आपने ये कैसे किया, आपने ये कैसे किया। मुख्यमंत्री जी मोतीलाल वोरा थे, उन्हें मुझे फ़ोन किया कि हर्षी हम क्या सुन रहे हैं। आ, मैं काफ़ी भावना में था। मैंने कहा सर ये न्याय की बात है, आप कुछ ना बोलें। और टू हिज क्रेडिट कुछ नहीं बोला उन्होंने और वो लोग गिरफ्तार रहे और कार्रवाई हुई।
हम्म। हम्म। हम्म।
और तो उस वो, वो ये लड़ाइयों से मैं बहुत कुछ सीखा कि क्या संभव है और जब ये नहीं होता है, जब कुछ घंटों से ज़्यादा, चौबीस घंटे से ज़्यादा तो बिल्कुल कोई भी सांप्रदायिक हिंसा चलती है, उसका एक ही कारण है कि सरकार चाहती है और वो अपराध इतना बड़ा है।
हम्म।
मतलब मान लीजिए आप किसी डॉक्टर के पास जाएं और ऑपरेशन के लिए और वो वहीं पे आपका कत्ल कर दे, कोई सड़क पे जा रहा हो और किसी की हत्या करो, अपराध है।
जी।
आप डॉक्टर के पास जाएं और सर्जरी टेबल के ऊपर वो मारे तो वो अपराध बिल्कुल अलग किस्म का है। उसी तरह से दंगे में कोई किसी को मारे वो बहुत बड़ा अपराध है, लेकिन जिसकी ज़िम्मेदारी है संविधान को मतलब हाथ में रखते हुए, दिल में रखते हुए न्याय करना, वो अगर वही हिस्सेदार बन जाए, उससे उसको भड़काए, उसको होने दें, वो इतना बड़ा अपराध है और उसको हमने पहचानना ज़रूरी है और उसको रोकना बहुत ज़रूरी है।
क्योंकि आप 2002 में गुजरात दंगों के बाद वहाँ पे गए, आपने रिलीफ rehabilitation का काम किया, लेकिन आप उस वक्त सर्विसेज में थे जब आपका डिसीजन हुआ। तो पहली बात तो ये कि आप कहीं और पोस्टेड होंगे, तो आपने क्यों डिसाइड किया कि आप वहाँ पे ट्रैवल करेंगे? ऐसा आपको क्यों ज़रूरत महसूस हुई? और फिर आपने वहाँ पे क्या देखा कि अल्टीमेटली आप अपने उस इलस्ट्रियस करियर को, जिसकी आपने अभी बहुत, मुझे नहीं पता था कि मैं अभी तक ये सोच रहा था कि आपने शायद 20 साल इस तरह से जर्नी देखी होगी कि आपने कॉन्स्टेंटली ये देखा होगा कि कंट्रोल नहीं हो पा रही हैं चीज़ें, बल्कि आप उल्टा बोल रहे हैं।
नहीं, उल्टा मैं कह रहा हूँ, ये तो कुछ उदाहरण है।
जी।
मैं पूरे करियर में कई मतलब इन मामलों में नर्मदा आंदोलन हुआ था, उसमें भी मैंने अ, मतलब अ, जो पीड़ित लोग थे उनका साथ दिया।
जी, जी।
कई आदिवासी लोग जहाँ जिनकी ज़मीनें गई थी, मुझे सर्विस बहुत बढ़िया लगा।
जी, जी। जी।
मैं तीन साल आई ए एस अकेडमी में भी रहा, अ, तो उस सर्विस में बहुत खुश था।
हाँ, जी, जी। जी। जी, जी, जी। इसीलिए ये सवाल ज़रूरी होता है कि आपने कि इस एक्सपीरियंस के बावजूद गुजरात में ऐसा क्या देखा और क्या आपके जो अ, ज़हनी तौर पे जो आपके अंदर एक एक कश्मकश और एक जुस्तजू चली होगी कि आपने ये अपना इलस्ट्रियस करियर छोड़ा और ये कि भई आप हो सकता है कि सारा अचीवमेंट आप वापस सर्विसेज के थ्रू भी कर सकते थे।
<laughs> क्यों ये फैसला है?
तो उस पे थोड़ा आप अपने डिसीजन पे और उस हालात पे ज़रा रोशनी डालिए कि क्या ऐसा हुआ वहाँ पे?
देखिए, सर्विस में जाते समय मैंने एक फैसला शुरू से ही किया था कि मुझे जो सही लगेगा मैं करूँगा, उसकी कोई भी कीमत हो।
जी। हुँ।
आ, मैं कभी रुक के सोचता नहीं कि क्या आ, इसका क्या अंजाम होगा, क्योंकि सही गलत एक बार आप अंजाम को, को ध्यान में रखते हुए फिर वो सही गलत नहीं होता, फिर एक वो स्ट्रैटेजी होती है, एक, एक टैक्टिक होता है।
हुँ। हुँ। जी, जी।
उसी तरह से सर्विस गुजारा। 2002 के वक्त में एक्चुअली एक उस वक्त आई ए एस में ये इजाज़त थी कि आप किसी एन जी ओ में छुट्टी लेके सामाजिक काम को सीखने के लिए निकल सकते हैं, ये एक सबैटिकल के तौर पे।
अच्छा, ये जी। समझ गया, जी।
तो मैंने, मैं उस हैसियत से बाहर था। गुजरात में ही एक साल पहले बहुत बड़ा जो भुज में भूकंप हुआ था, उसमें बहुत सारा काम किया था।
जी। जी।
तो जब ये गुजरात हिंसा के बारे में मैंने पढ़ा सुना, मैं ये जानता था कि जहाँ भुज में इतने लोग पहुँचे कि मान लीजिए कि आप कल्पना करें कि बहुत बड़ा सा हॉल है और एक मतलब वहाँ घुसने के लिए जगह नहीं थी, इतने लोग दुनिया भर से पहुँचे थे।
जी। जी।
मैं जानता हूँ कि उतना ही बड़ा अगर कोई दंगा हो, बिल्कुल वीरान, कोई नहीं पहुंचेगा वहाँ काम करने के लिए।
हम्म।
तो मैंने तय किया था कि हाँ, मैं तो जाऊँगा एक नागरिक की हैसियत से वहाँ सेवा के।
जी। तो आपकी पुराने एक्सपीरियंस में ये था कि एक दो डिफरेंट टाइप ऑफ कैटास्ट्रोफीज को लोग डिफरेंटली अलग तरीके से डील करते हैं।
बहुत अलग, बिल्कुल ही अलग, बिल्कुल ही अलग तरीके से।
जी, और वो आपका रियलाइजेशन था कि इतना बड़ा जो ये क्राइसिस हो रहा है इसमें हो सकता है लोग उस तरह से जी।
तो और और, और, वै, और वैसा ही था। It was mostly Muslim community itself और थोड़े से बहुत गिने चुने ऑर्गेनाइजेशंस वहाँ पहुँचे।
जी। जी, जी।
तो मैं मैं गया और जो रिलीफ कैंपों में मैं जब काम शुरू किया तो जो कहानियाँ मैंने सुनी, मतलब बहुत कम वक्त में मुझे बहुत सीधा समझ में आया कि ये कोई दंगा नहीं था, ये सरकार द्वारा प्रायोजित एक बहुत बड़ा नरसंहार था और जिसके केंद्र में औरतें और बच्चे थे।
हम्म।
और जिस तरह की क्रूरता की कहानियाँ दोहराना भी मुश्किल है, शायद ज़रूरी भी नहीं है। उदाहरण के तौर पे बस एक कि बताते हैं, एक छोटा सा बच्चा था, उसका वो नरोडा पाटिया में इन्होंने लगभग 110 लोगों को ज़िंदा जलाया उस पूरे हिंसा के दौरान। ये बच्चा भी मुश्किल से निकला तो वो पानी मांगा तो उसको छुरी दे के उन्हें पेट्रोल पिलाया, फिर उसके मुंह में आग वो तिनका डाला। उस तरह की क्रूरता को सुना और सरकार की सहमति मुझे बहुत साफ दिखी। तो मेरे ज़मीर ने कहा कि पहले तो मुझे ये दुनिया को बताना ज़रूरी है। और मुझे याद है ये, ये एक article cry my beloved country, मैंने बहुत कुछ लिखा है, लेकिन मेरे ख्याल में सब कुछ जिसमें लिखा है ये दुनिया के हर कोने में, और उस वक्त वायरल जैसी कोई चीज़ होती नहीं थी, पता नहीं किस तरह से लगभग बताया गया सत्तर देशों में इसको ट्रांसलेट करके कहाँ कहाँ वो गया, कहाँ पहुँचा।
जी, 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 जी। हम्म। <laughs> जी।
लेकिन मुझे ये कहना ज़रूरी था, मुझे लगा कि कोई सुनेगा नहीं, लेकिन मुझे ये कहना, और इसमें मैंने इस सब का वर्णन किया और मैंने फिर कहा कि ये ये कोई दंगा नहीं था, ये सरकार द्वारा प्रायोजित, मैं आईएएस अफसर हूँ, मैं कहता हूँ ये मैंने
ये क्रेडिबिलिटी एज अ ऑफिसर आपकी शायद ये एक वजह रही कि उसको लोगों ने बहुत पॉजिटिवली और बहुत अ, जी।
गंभीरता से लिया। तो वो पहला था। फिर मैंने लिखा, फिर मैं घर वापस गया और अपने पत्नी को, अपने बेटी को, माँ बाप को दिखाया और कहा कि मुझे ये दुनिया को कहना ज़रूरी है। तो उन्होंने कहा कि आपको कहना है तो आप कहेंगे ही, हम क्या बोलें, लेकिन कुछ भी इसके बाद सेम नहीं होगा।
<laughs> जी। सेम नहीं। जी।
तो वक्त अलग था। In fact Times of India ने कहा कि उन्होंने मुझे अप्रोच किया, हम छापना चाहते हैं। फिर मैंने देखा कि मैं अब वो कदम उस दिशा में गए हैं कि अब लौटना संभव नहीं है।
असंभव है।
और मैं एक्सप्लेन यही करना चाह रहा था, कई बार नौजवान भी पूछते हैं कि आईएएस में क्या, बहुत सारी लड़ाइयाँ आप आईएएस में सरकार में रह के लड़ सकते हैं अगर आप उसकी कीमत चुकाने के लिए तैयार हैं। लेकिन वो सारी लड़ाइयाँ संविधान के चार दीवारों के दायरे के अंदर आप लड़ सकते हैं। मैंने उस वक्त देखा, तो मैं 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 समझता हूँ मैं अकेले नहीं, कई लोगों ने देखा कि 2002 एक संकेत था कि देश किस दिशा में जा रहा है, जो संविधान के ही मूल्यों के बिल्कुल विरोध में।
जा रहा है। हम्म। विपरीत है।
और मुझे दुख है कि जो मैंने सोचा कहाँ हम जा रहे हैं वो बिल्कुल सही निकला, वो उससे भी बहुत बुरे हालत में हम लोग पहुँचे हैं।
आज जो है।
तो मैंने माना कि बहुत सारी लड़ाइयाँ मैं सरकार में रह के लड़ सकता हूँ, लेकिन इस सरकार का हिस्सा होते हुए इस बुनियादी सवाल कि ये देश किसका होना चाहिए, किसका है किसका नहीं है,
हम्म। उस वक्त सरकार BJP की थी, वाजपेयी साहब और जी।
के, के, केंद्र में थे ये आ, और आ,
और आप डेलीगेशन लेके शायद वहाँ गए भी थे।
हाँ, वाजपेयी साहब के पास हम मैं गया और इसलिए कई लोग कहते हैं कि बहुत उदार थे, मैं तो सहमत नहीं हूँ।
जी।
नेली नेली में उनकी क्या भूमिका थी हम लोग सब जानते हैं।
जी। जी।
लेकिन व्यक्तिगत तौर पे एक्चुअली क्योंकि मैं फिर वहाँ रिलीफ कैंप्स वगैरह में काम करना शुरू किया, मैंने पहली बार देखा कि सरकार ने कहा कि हम कुछ नहीं करेंगे।
हम्म।
और आईएएस अधिकारी हम लोग का ट्रेनिंग होता है, सब कुछ जान जानते हैं। मुझे लगा कि इनफैक्ट उससे बदतर मैंने स्थिति नहीं देखी, पर मैं कहना चाहता हूँ कि 2020 जो दिल्ली में देखा और मुजफ्फरनगर में भी वही परम परंपरा रही कि सरकार ने लगभग कुछ नहीं किया।
दिल्ली में, जी। जी। उसमें हम और डिटेल में आपसे बाद में पूछेंगे। जी।
जी जी। लेकिन आ, आ, गुजरात में हालात इतने बुरे थे आ, कि मुस्लिम समाज खुद ही अपने आप को संभाले।
हम्म।
ऐसी स्थिति में लगभग दो लाख लोग घर से बेघर हो गए थे और आ, संख्या कितने लोग मारे गए वो कहना मुश्किल है। लेकिन उस वातावरण में, उस दौर में अगर कोई भी सामने नहीं आए और और मैं ये कहना चाहता हूँ, मतलब मैं ढूंढता रहा कि कोई congress सेवा दल के लोग हों या और पार्टी के लोग हों, राजनीतिक कोई कार्यकर्ता नहीं था, सामाजिक कार्यकर्ता लगभग सभी ने वहाँ शामिल नहीं थे। It was substantially the community itself.
hmm.
और उनके पास कौन सी जगह थी?
हम्म। हम्म।
कब्रिस्तानों में, कब्रों के बीच में लोग सो रहे हैं और, और जो जिस हालात में बच्चे पैदा हो रहे हैं।
हम्म।
मैं एक रात एक्चुअली एक सॉलिडारिटी के तौर पे मैं कैंप में सोया, शाह आलम कैंप में।
हम्म।
मैं उम्र भर याद करूँगा कि दस हज़ार लोगों के बीच में जिस हालात में वो थे, तो हम तो मैं बहुत परेशान था। तो आई के गुजराल फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर थे, उनने मुझे कहा कि चलिए मैं आपको प्राइम मिनिस्टर से मिलाता हूँ, उनको आप समझाएं। और एक डेलीगेशन में हम लोग गए। मोस्टली उस डेलीगेशन में, क्योंकि मैं ही फील्ड से आ रहा था, बहुत सम्मानीय लोग थे बाकी भी, आ, भी वहाँ पर। आ, दो घंटे मैंने जो बातें बताई, अगर थोड़ी सी भी रहम होती तो कम से कम ये कह देते कि चलिए हम चीफ मिनिस्टर को हटा नहीं रहे, हम राहत की व्यवस्था तो करें। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, मतलब उसका अंजाम कुछ बदला नहीं।
लेकिन जो आप बोल रहे हैं, जो प्राइम मिनिस्टर वाजपेयी साहब की जो इमेज है, वो तो कहीं ना कहीं उससे बड़ी विपरीत है। इवन मुसलमान भी कभी-कभी जब बोलते हैं कि अगर कोई BJP में सेकुलर हाँ, नेता हुआ है तो वो वाजपेयी हुए हैं। लेकिन जो आप नक्शा खींच रहे हैं और ये जानते हुए एज अ एडमिनिस्ट्रेटर कि भाई प्राइम मिनिस्टर के हाथ में कितनी ताकत होगी कि अगर एक आप जब अपनी यंग एज में थे, जब आप वो कर सकते थे तो उनके, और आप ये बयान कर रहे हैं तो कुछ समझ आने वाली बात नहीं है।
हम्म हम्म जी, वो क्या कर सकते थे? मैं मानता हूँ कि आरएसएस मतलब अलग-अलग आवाज़ों में बात करती है, लेकिन है एक एक ही विचारधारा के। तो जब बाबरी मस्जिद गिराई गई तो वाजपेयी साहब वहाँ थे नहीं, और पर जिस तरह की भाषण उन्होंने उससे पहले दी और बाद में, ऐसा नहीं है कि अगर गहरी असहमति होती तो आप बिल्कुल अलग चीज़ें करते, मतलब तुरंत ही आ, सरकार को पहले बदलते और फिर ये सारे जो अन्याय हैं उसको रोकने में आपने क्या पहल की।
हम्म। हम्म। तो ये स्ट्रेटेजिक है कि भाई हर किसी का रोल है, टेम्पलेट्स हैं।
ये सारा
जी।
अलग अलग तो जो हार्ड लाइनर है वो किसी को सुनेगा।
जी। जी, जी, जी।
और जो हम बदलाव देख रहे हैं कि वाजपेयी साहब मतलब उदार थे और हार्ड लाइन वाजपेयी ये आडवाणी जी का था, फिर आडवाणी जी हार्ड लाइन हो गए और फिर वो सॉफ्ट लाइन हो गए और उदार हो गए और मोदी जी
जी, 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 जी। जी, जी, जी। जी। हमारे वालिद साहब अक्सर हम मुझे ये बताते थे कि जो इनका मॉडल अगर आपको समझना है कि अपनी जवानी में जो आरएसएस का कार्यकर्ता या BJP का नेता होता है वो बहुत हार्डलाइनर होता है, और जैसे जैसे उसको पोजीशन लेने का वक्त आता है तो उसकी हार्ड लाइन पोजीशन।
पर पर दुख की बात यह है कि आज वो बदल गया। आज पोजीशन के लिए अब कोशिश है, मतलब दौड़ है, क्योंकि अब मोदी जी उदार माने जा रहे हैं और योगी आदित्यनाथ हार्ड लाइन माने जा रहे हैं।
जी। हार्ड लाइन हार्ड लाइन माना जा रहा है।
उनके कंपटीशन में हिमंत बिस्वा शर्मा खड़े हैं, वो कोई और खड़ा है उत्तराखंड के।
जी। जी।
अब ये हार्ड लाइन का दौर बिल्कुल उल्ट उल, उल्टे दौर पे हार्ड लाइन चल रहा है।
वो पूरी रेंज बदल गई है। जी। जी, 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 जी।
जी।
क्योंकि आपने एक लंबा अरसा बहुत करीब से कम्युनल Riots को और दंगों को देखा है और उनको इवन उनको एड्रेस किया है।
और इस पे आपका ये काम भी है, थ्योरेटिकल स्कॉलरशिप भी आपकी, कि ये किस तरह होते हैं, इनका पूरा किस तरह से प्रोपेगेट होते हैं, इनकी तैयारी कैसे होती है, इनको ज़िंदा कैसे रखा जाता है, इनसे अचीव क्या होता है।
जी।
तो अब हम थोड़ा ये समझना चाहेंगे कि ये जो मॉडल है communal violence का, जिसमें गुजरात एक यूनिकनेस अज्यूम करता है, उस पर भी हम आएंगे, लेकिन सबसे पहले ये मॉडल आपके हिसाब से अपने आप में क्या है?
हम्म। पहले मैं दंगा शब्द क्यों हमें इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, क्योंकि दंगे से ये समझ में आता है कि हिंदू और मुसलमान आपस में लड़ते हैं, अ, मतलब लग-, लगभग खुद ब खुद।
हम्म। जी। जी।
ऐसा बिल्कुल ही नहीं। Partition में हमने दंगे देखे, Partition में दंगे थे, लेकिन उसके बाद दंगे नहीं है, सरकार की सहमति से, आ, से वायलेंस रहा है।
जी। दंगे थे, जी। ये जो, अ, वर्ड पोग्रोम इस्तेमाल किया जाता है।
Pogrom, Pogrom शब्द के नज़दीक है।
जी। जी।
मैं, मैं तीन, तीन दौर देखता हूँ और एक lynching अब चौथा दौर है, इसको बहुत संक्षिप्त में समझाने की कोशिश करता हूँ।
जी। जी, जी। जी।
पहला दौर, अ, नाइनटीन गांधी जी की हत्या के बाद ऐसा लगा कि मतलब पूरा, पूरा देश एक तरह से इतना हिल गया था कि, अ, कि शायद हमने वो पूरा इतिहास पीछे छोड़ दिया है, ऐसे लगने लगा, और नेहरू जी का नेतृत्व भी था।
जी। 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 जी।
लेकिन 1961 में हमने पहला बड़ा दंगा, अ, अ, जबलपुर में देखा।
जी।
जबलपुर से नेल्ली तक एक दौर में हम लोग, अ, सांप्रदायिक हिंसा देखे जहाँ पे वायलेंस दोनों तरफ से हुआ, लेकिन ज़्यादा वायलेंस मुसलमानों के खिलाफ दिखता है और सरकार की सहमति भी उसमें होती है, लेकिन कुछ हद तक वायलेंस हम मुस्लिम, अ, समाज के काउंटर, काउंटर वायलेंस भी होता है।
हम्म। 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 काउंटर बैलेंस कर पाते।
नेली से गुजरात तक दूसरा दौर है जहाँ जो नरसंहार के दौर है।
Nelly is what year for the viewers?
Nelly 1983 Assam, तो नेली एटी, अ, असम 84 Sikh Sikh violence riots शब्द हम यूज़ करते हैं लेकिन उचित भी नहीं है, लेकिन और कोई शब्द नहीं है हमारे लिए।
Ji. Sikh riots, Delhi. जी, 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 वा- जी, जी। जी, जी, जी। वो लैंग्वेज और जो डिक्शनरी है उसमें जी।
हम्म, जी, जी। और फिर 89 भागलपुर का, मुंबई 1992-93, मुंबई भी शुरुआती तौर पे थोड़ा बहुत दंगा था, लेकिन उसका जो सेकंड फेज था वो पूरी तरह से एक मैसेकर टाइप ही था, और उसके, उसका एक तरह से क्लाइमैक्स 2002 में, अ, पहुंचा।
हम्म। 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 हम्म।
2002 के बाद जैसे मुझे महसूस हुआ, मुझे लगता है कि देश के, अ, कई लोगों को लगा कि अब हमें इसको रोकना बहुत ज़रूरी है, और बहुत सारी कार्रवाई हुई, अ, उस पर जाएंगे नहीं, अ, हम लोगों ने कोशिश की बहुत न्याय होने के लिए, एनएचआरसी भी साथ में था।
हम्म। हम्म।
हालाँकि अंत में नरेंद्र मोदी जी को हम लोग मतलब ये साबित नहीं कर पाए, सब लोग नहीं साबित कर पाए कि वो जिम्मेदार थे।
हम्म। हम्म।
लेकिन ये हम भूल जाते हैं कि उनका वीज़ा ज़्यादातर यूरोपीय और अमेरिकी देशों में उनको जाने की इजाज़त ही नहीं थी। एक ही देश था, प्रमुख देश जिस जो उनको स्वागत किया उस वक्त भी, वो था इसराइल <laughs> एज चीफ मिनिस्टर, और उनको इन्वेस्टिगेशन को सामना करना पड़ा।
हम्म, हम्म, जी, इंटरेस्टिंग। हम्म।
ओवरऑल 2002 में कम से कम ये हासिल हुआ कि इट बिकेम मतलब बहुत महँगा था
हम्म।
इस तरह का चार आंकड़ों के की हद की, की मृत्यु हज़ार से ऊपर।
जी। जी।
आप देखेंगे उसके बाद जो भी घटनाएँ हुई हैं वो दो आंकड़ों से ऊपर नहीं गया, सौ से कम।
हम्म। हम्म।
तो कंधामाल का क्रिश्चियन नरसंहार हुआ 2006, मुजफ्फरनगर हुआ, बीच में असम का भी हुआ था।
हम्म। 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 हम्म, जी।
ये सभी तो एक ये तीसरा दौर है जहाँ पे मारे जाने वाले लोग बहुत कम हैं, लेकिन जो लोगों को घर से उजाड़ के वो बहुत बड़ी संख्या में, और उनको वापस आने की इजाज़त नहीं।
जी। हम्म। जी।
तो आप अब वही ब, ब,
एक वायलेंस का मॉडल आप वो ये बोल सकते हैं political economy with very well integration with state में उभर कर आ गया।
हाँ जी नहीं, नहीं, बॉयकॉट, इकोनॉमिक डिस्प्लेसमेंट, एक मुजफ्फरनगर एक दो ज़िलों के ही, लेकिन वहाँ पचास हज़ार लोग वापस नहीं जा पाए हैं।
और बॉयकॉट, जी, जी। जी, जी। जी।
तो वो एक तीसरा स्वरूप था। और चौथा स्वरूप lynching का, जिसमें जिसको मैं बाद में बात कर सकते हैं, जहाँ अब एक, एक मतलब दस से भी कम लोग मारे जाते हैं, मतलब वो ये स्वरूप बदले हैं।
जी, जी। जी, जी, जी। जी, महाराज, जी, जी। जी, जी।
लेकिन दंगे का एक और बहुत संक्षिप्त में कहना चाहता हूँ कि तीन चीज़ें मेरी समझ में, और मेरी ये समझ, मैंने दंगे हैंडल किए, आ, मैंने एक मानवाधिकार कार्यकर्ता के रूप में 2002 के बाद उनके बीच में काम किया, और एक शोधकर्ता के तौर पे मैंने इनका इसका अध्ययन भी किया हूँ।
हम्म। जी। जी।
तो इन सारे तरीकों से इसको देखने के बाद मैं समझ पाया हूँ कि तीन चीज़ें ज़रूरी हैं एक जिसको हम दंगा कहते हैं उसके होने के लिए। सबसे पहले है what I call manufacture of hatred.
हम्म।
नफ़रत है नहीं समाज में, नफ़रत को का उत्पादन लगभग जैसे एक केमिकल रिएक्शन होता है कि ये आप मिलाएं ये मिलाएं, मतलब हर जगह आप देखेंगे कि अचानक कुछ चीज़ें फैल फैल जाती हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
उदाहरण के तौर पे जैसे भागलपुर, भागलपुर का नरसंहार क्यों हुआ था?
हम्म। हम्म।
एक अफवाह फैली, एक अफवाह फैली कि भागलपुर शहर में जो हिंदू बच्चों के कोचिंग सेंटर्स हैं, उन सबका कत्ल हो गया है।
हम्म। हम्म।
अब ये एक बच्चे का बाल तक भी कुछ हुआ नहीं था, लेकिन और उस वक्त कोई मीडिया नहीं थी, ये सोशल मीडिया वगैरह नहीं थी, किस तरह से वो पूरे ज़िले में फैला और एक एक गांव में फिर उसका बदला लेने के लिए उन्होंने बहुत बड़ा कत्लेआम किया।
बाका नहीं हुआ। हम्म। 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 हम्म।
तो नफ़रत अपने आप नहीं था, लेकिन नफ़रत का उत्पादन होता है।
हम्म। हम्म। लेकिन क्या ये एपिसोडिक है या इसकी प्रिपरेशन भी एक लंबे अरसे से चल रही होती है?
नहीं, उसकी तैयारी तो रहती है, लेकिन एक विस्फोटक तौर पे lynching lynching में ये बदला है और वो मैं और सोशल मीडिया के जहाँ पे एक निरंतर नफ़रत एक्चुअली lynching में जैसे आपके रगों में रोज़ हम अपना व्हाट्सएप खोलते हैं और एक एक, एक नया वो करता है, तो विस्फोट की ज़रूरत नहीं, वो एक निरंतरता
जी। जी, जी, जी। एक इवेंट का इंतज़ार किया जाता है। जी। जी। ब जी, उसे जी। जी, जी, जी। रोज़ वो थोड़ा-थोड़ा जी, जी। वो ग जी, जी, जी। नहीं, वो एक जस्टिफाइड माइंडसेट क्रिएट हो रहा है।
एक ये है।
जी।
दूसरा जो बहुत ज़रूरी चीज़ जो हमें समझना है वो है हिंसा का प्रायोजन, प्लानिंग।
हम्म। हम्म।
अचानक नहीं होता है कि आपके पास वोटर लिस्ट है, आपके आपके आपको आपके हथियार हैं, आ, ये बड़े बड़े सिलेंडर्स हैं, पेट्रोल है, जिस जो मोलोटॉव कॉकटेल बॉम्ब्स हैं, ये भी थिन एयर।
जी, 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 जी। जी। They can not come out of thin air मतलब जी।
और पॉल ब्रास एक बहुत अच्छे शोधकर्ता हैं जो उत्तर प्रदेश में उन्होंने बहुत अध्ययन किया, तो राय
जी। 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 जी, पिछले साल उनका इंतकाल भी हो गया। जी, जी।
इंतकाल भी हुआ। मेरे ख्याल में उन सबसे से महान शोधकर्ता हैं
जी, जी।
India में जो ये वायलेंस की, communal violence की, तो इन्होंने ये राइट प्रोड्यूसिंग मशीनरी का पूरा एक अध्ययन किया।
वायलेंस का जी, जी, जी। जी, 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 मॉडल।
ये दोनों ज़रूरी हैं पर पर्याप्त नहीं है, नेसेसरी बट नॉट सफिशिएंट.
हम्म। हम्म। हम्म।
ये दोनों भी हों लेकिन सरकार नहीं चाहे कि हिंसा ना हो तो नहीं होगा।
हम्म। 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 हम्म।
और उसके उदाहरण हैं बंगाल में जो सीपीएम का पूरा जो दौर चला, दंगे नहीं हुए वहाँ।
हम्म। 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 हम्म।
और लालू यादव के अब और असहमतियाँ हो सकती हैं, लेकिन उन्होंने दंगे दंगा होने नहीं दिया।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
तो सरकार की सहमति इज़ नेसेसरी एंड सफिशिएंट.
हम्म। हम्म। हम्म।
तो नफ़रत का उत्पादन, हिंसा का प्रायोजन और सरकार की सहमति।
हम्म। हम्म। हिंदुस्तान के कॉन्टेक्स्ट में कोई ऐसा नॉन स्टेट एक्टर, क्योंकि नॉन स्टेट एक्टर आपने बोला कि ठीक है, if there is every preparation but the state is big enough कि वो उस प्रिपरेशन को जब चाहे कैंसिल आउट कर सकता है, बट नॉन स्टेट एक्टर ऐसा कौन है कि जो जी।
इसमें कोई शक नहीं है और बहुत सारे जुडिशल कमीशंस इसका जिक्र करते हैं कि आरएसएस की भूमिका, ये नफ़रत का उत्पादन और प्रयोजन, आरएसएस और उसके बहुत सारे ये जो
जी। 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 जी।
अलग अलग संगठन हैं वही सांप्रदायिक हिंसा के पीछे हैं।
जी। जी।
कोई इससे असहमत नहीं हो सकता।
जी।
India में मैं ज़रूर कहूँगा कि बांग्लादेश में या पाकिस्तान में जमात इस्लामी जैसी संस्थाएं हैं, जो भी ये संस्थाएं हैं जो मज़हब के आधार पे राजनीति को पे यकीन करते हैं, उनका इसी तरह से ऑर्गेनाइज करने का India में it's mainly the RSS and its organisation.
हम्म। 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 hmm. हम्म। अच्छा, मैं, अ, क्योंकि आपने ये जो पूरा तीन फेजेस में बांटा, अब चौथा, चौथा फेज़ है। मैं जब दिल्ली, अ, दंगे हुए यहाँ पर, मैं जे एन यू में था, तो हमने रिलीफ और rehabilitation का थोड़ा काम करा और गए फील्ड पे। उसके बाद मैं लिटरेचर पढ़ने लगा और आपसे मैं असल में ये समझना चाहता हूँ कि मैं ज़्यादा जो लिटरेचर जिस पे मेरी नज़र गई, मैंने प्री partition का देखा।
हम्म,
और प्री लोग यूजुअली क्या होता है कि आरएसएस को मिसकंसेप्चुअलाइज करते हैं as if it is something which was born in 1925।
हम्म,
उससे पहले हिंदू महासभा थी, उससे पहले आर्य समाज था, और हिंदू महासभा ने जिस तरह से वायलेंस को कंस्ट्रक्ट किया है या फिर उसको, अ, एक पूरी पॉलिसी के तहत, और जो आप पूरा मैपिंग कर रहे हैं, मैंने देखा 20 से लेकर 47 के बीच में एक पूरा, बल्कि 1910 से लेकर यही टेम्पलेट चल रहा था।
जी, हम्म, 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 जा, जा,
उसी तरह से गांव-गांव में जाके आप मिस इन्फॉर्मेशन और ये सब कर रहे थे। और तो इसकी एक partition हिस्ट्री भी है, और आरएसएस का बनना ये इस वजह से क्योंकि अब आप नया आज़ादी हो रही है, so you need an organisation जिसकी एक पुरानी ऐसी लेगेसी ना हो।
हम्म। हमारी आज़ादी की लड़ाई की खासियत ये है कि ये सिर्फ अंग्रेज़ों की ग़ुलामी के ख़िलाफ़ लड़ाई नहीं थी, इस बात पे भी लड़ाई थी कि हम जब आज़ाद देश होंगे, ये ये कैसा देश होगा, ये किसका देश होगा, किसका नहीं होगा, और किन शर्तों पे आप इस देश के नागरिक हो सकेंगे।
जी। हम्म। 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 हम्म।
इस बात, ये बात भी बराबर से इस आज़ादी की लड़ाई का हिस्सा था।
हम्म। हम्म।
और गांधी जी, सुभाष बोस, भगत सिंह, बाबा साहब अंबेडकर, इनमें बहुत सारी चीज़ों पे असहमतियाँ थीं, लेकिन इस बात पे सहमति थी कि हम ऐसा देश बनाएंगे जहाँ कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा कि आप किस भगवान को माने या इस अल्लाह को माने या किसी को ना माने, आप हर तरह से बराबर के नागरिक होंगे।
हम्म। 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 जी।
ये सभी सहमत थे, आरएसएस हिंदू महासभा को छोड़ के।
हम्म।
आरएसएस हिंदू महासभा ने कभी भी आज़ादी की लड़ाई में कोई अहम भूमिका अंग्रेज़ों के खिलाफ नहीं लड़े।
नहीं। हम्म।
वो एक हिंदू राष्ट्र बनाने की कल्पना उनकी थी।
हम्म।
और बहुत क्लियरली जो आप गोलवलकर के राइटिंग्स आप देखते हैं, और नरेंद्र मोदी जी ने कहीं कहा कि अगर कोई एक चिंतक है जो सबसे ज़्यादा उनको प्रभावित किया है वो है गोलवलकर।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो गोलवलकर उस वक्त लिख रहे थे जब जर्मनी में एक्चुअली नरसंहार यहूदियों का चल रहा था।
हम्म।
उस दौर में उन्होंने लिखा कि हिटलर बहुत महान
जी।
राष्ट्रवादी नेता हैं और जिस तरह से उन्होंने यहूदियों की समस्या का हल किया, उसी तरह से हमें भी मुसलमानों की समस्या का हल करना पड़ेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो उस इतिहास से से निकले हैं और आ, मैं एक साल जर्मनी में गुजार के आया हूँ।
हम्म।
मैं जो अपने देश में हो रहा था जर्मनी के अनुभव से मैंने देखा कि मैं क्या समझ पाऊँ, पर इतना ज़्यादा नज़दीकी है बहुत।
हम्म। हम्म।
ये जो हम इतिहास को बदलना, वरिष्ठ नेताओं द्वारा जो नफ़रत की बात करना, यूनिवर्सिटीज़ के अंदर प्रवेश करके उसमें जो करना, ये एक पूरा एक कार्डर बनाना जो इस जैसे हिटलर यूथ था वैसे ही हम लोगों का बजरंग दल टाइप ऑर्गेनाइजेशन, बहुत सारी चीज़ें हैं जो बिल्कुल एक जैसी हैं, एक टेम्पलेट को फॉलो कर रहे हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो आरएसएस जब देश आज़ाद हुई तो उनका ये कहना था कि उनका मतलब मुसलमानों का अगला दे, अलग देश बन गया है तो हिंदुस्तान फिर हिंदुओं का देश होना चाहिए। गांधी, नेहरू, पटेल, मौलाना आज़ाद, उनने कहा कि नहीं, ये ये देश सबका है और सबका बराबर का है।
हम्म।
गांधी जी आखिरी महीनों में यही कोशिश करते रहे कि मुसलमान को कहना कि नहीं, ये आप ही का देश है। तो ये जो लड़ाई, आज़ादी की लड़ाई को अगर हम इन दो हिस्सों में देखना चाहते हैं, हम आज इस पहुँचे हैं कि आज़ादी की लड़ाई का जो अपूर्ण जो जो हिस्सा था वो आज पूरी तरह से खुल के सामने आया है।
हम्म। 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 क्योंकि आप एक सिख परिवार से आते हैं, मैं एक मुस्लिम परिवार से आता हूँ। आपने चौरासी भी देखा है, 2002 भी देखा है। हमने चौरासी के बारे में पढ़ा है, 2002 के बारे में पढ़ा है, लेकिन 2020 देखा है।
हम्म।
तो अगर देखा जाए उस वक्त सेंटर पे congress थी, जो सिखों का और जो Congress, I mean there is a history to it कि भाई एक मूवमेंट चल रहा है पंजाब में, उसके कॉन्टेक्स्ट में जो भी हो रहा है तो एक रिलेशनशिप है जो बिटवीन इंदिरा congress एंड वो इवॉल्व होता है।
ये
यहाँ पे Gujarat में और उस वक्त यहाँ पे सेंटर पे भाजपा है और स्टेट में भी भाजपा है, तो यहाँ पे भी नरसंहार हो रहा है, यहाँ पे भी हो रहा है। यहाँ पे एक सेकुलर समाजवाद सोच रख, विचारधारा रखने वाला एक यू नो सेंटर पे एक पॉलिटिकल सिस्टम और पार्टी है। यहाँ पे एक सो कॉल्ड जिसे हम फैशिज्म बोल रहे हैं आज की डेट में, वो आ रहा है। तो इन दो एपिसोड्स में जिस क्या फ़र्क है और क्या सिमिलैरिटी है?
क्या फ़र्क है? हाँ, पहले जो आपने कहा कि आप मुसलमान हैं और मैं सिख हूँ,
नहीं, मैंने बोला हम उन परिवार से आते हैं।
हम परिवार से आते चलिए
हाँ, तो I am just developing the context एक एक होता है कि भाई अगर जी, जी, जी।
नहीं, पर, पर उस पर उसमें मैं कुछ जो शुरू में कुछ कहना चाह रहा था, दो कहानियाँ बताना चाहूँगा बहुत संक्षिप्त में।
<laughs> जी, जी, जी।
उन्नीस सौ चौरासी में जो मुख्यमंत्री थे वो बहुत ज़्यादा परेशान थे। वो कह रहे थे कि पहले दंगा रोका, फिर इतना हाई प्रोफाइल ये rehabilitation भी कर रहे हैं, हमारे लिए राजनीतिक रूप से ये बिल्कुल जम नहीं रहा है, उसको रोकें।
जी। हम्म। हम्म।
तो मेरे जो डीएम हैं उन्होंने उनको क्या जवाब दिया मुझे बाद में बताया गया, और मुझे मैं आ, बहुत आश्चर्यचकित हुआ।
हम्म। हम्म।
उन्होंने कहा कि हम हर्ष को रोक ही नहीं सकते हैं।
हम्म।
तो मुख्यमंत्री ने पूछा क्यों? उन्होंने कहा वो तो सरदार है।
हम्म।
तो जब मुझे ये बताया गया, मैंने कहा अरे मैं हूँ, मतलब मुझे दूर तक भी ये ये मोटिवेट नहीं कर रहा था कि, और बाकी मेरा करियर यही दिखाता है।
हम्म। <laughs> इस चीज़ का जी, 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 जी। हम्म।
पर दूसरा मैं ये कहना चाह रहा था कि 2002 के बाद मेरा मेरी ज़िंदगी जैसे बीसी और एडी कहते हैं ना, मेरा ज़िंदगी मेरी ज़िंदगी भी 2002 में मेरे जो जितने भी रिश्ते थे, जो बड़ा परिवार है या दोस्त हैं, आईएएस के दोस्त हैं, बाकी के दोस्त हैं, लगभग पिचहत्तर प्रतिशत पुराने रिश्ते बिल्कुल ख़त्म हो गए और नए रिश्ते रिश्तों का एक बिल्कुल नया दौर चला।
<laughs> जी। हाँ। खत्म हो गया।
मेरे संयुक्त परिवार के बहुत प्रमुख लोग जो वैसे बड़े इंटेलेक्चुअल्स और आर्टिस्ट वगैरह माने जाते हैं, वो मुझे कहते, वो बहुत मतलब खुली जैसे परिवार की शादी में मिले तो बहुत ज़ोर से कहें कि Harsh we are ashamed of you, हमें आपके ऊपर शर्म आती है।
हम्म। अच्छा।
तो सब लोग देख रहे हैं, मैं भी तो मैंने कहा कि क्यों शर्म आती है आप बताइए।
हम्म।
उन्होंने कहा कि हमने Partition में इतना कुछ उतना इतना कुछ झेला है मुसलमानों के हाथ में, और आप जाके मुसलमानों के साथ खड़े हो गए हैं, मतलब आप तो गलत साइड पे पहुंच गए हैं।
हम्म। जी, जी, जी।
तो मेरा उनको जवाब ये होता था कि हमने अपने मज़हब, अपनी आइडेंटिटी के कारण से इतना इतनी हिंसा देखी है, आ, आ, उसके उसका परिणाम हमने झेला है। हमसे बेहतर कौन समझ सकता है कि सिर्फ आपके मज़हब के आइडेंटिटी के कारण से अगर आप किसी को टारगेट करें उसका क्या अंजाम होता है। तो मैं सही साइड पे हूँ, आप हैं जो गलत साइड पे हैं।
हम्म। हम्म।
इस तरह की बहस होती थी।
हम्म।
मुझे लगता है उसी तरह की बहस आज इज़राइल पैलेस्टाइन में भी बहुत ज़रूरी है कि आपने यहूदी होने के नाते आपने कहा नेवर अगेन, ये दोबारा हम नहीं होने देंगे, पर आप ही उसके पर ये ये एक एक बात हुई।
जी, जी, जी। हम्म। आप ही कर रहे हैं, जी। हम्म।
आपने 84 और 2002 के बीच के कि पैरेलल्स पैरेलल्स बहुत हैं, बहुत ज़्यादा हैं।
पैरेलल्स और डिफरेंसेस। हम्म।
दोनों सरकार द्वारा प्रायोजित थे।
हम्म।
बहुत गंभीर अपराध है जो सरकार।
हम्म।
मैं इंदौर में भी देख रहा था कि वही वोटर लिस्ट और ये जो प्रायोजन गुजरात में मैं कहूँ कि एक पूरे मॉल में एक पैंटलून स्टोर था जिसमें एक स्लीपिंग पार्टनर मुसलमान थे।
हम्म। हम्म।
भीड़ आती है और सिर्फ उस स्टोर को अटैक करती।
हम्म।
ये कोई मतलब खुद ब खुद तो होता नहीं, लोगों ने बहुत लंबी तैयारी की हुई है।
हम्म।
कौन मुसलमान के व्यापार हैं,
और इसका मतलब ये भी है कि they are also punishing the Hindus who are in working relationship with a Muslim.
working Ji in fact इसलिए मज़ारों पे ज़्यादा अटैक करते हैं क्योंकि वहाँ हिंदू मुसलमान दोनों, तो ये सिमिलैरिटीज़ बहुत हैं।
दोनों जाते हैं। हम्म।
कई लोग कहते हैं कि इसमें फिर BJP और congress में कोई फ़र्क नहीं रहा।
जी।
इससे मैं सहमत नहीं हूँ। BJP के लिए सांप्रदायिक नफ़रत उनका आइडियोलॉजी है, उसके बिना वो कुछ है ही नहीं।
हम्म। बिल्कुल।
और इसलिए जब इस चुनाव में 2024 के चुनाव में जब प्रधानमंत्री को लग रहा था कि सब कुछ हाथ से निकल रहा है, तो फिर वो अपने असलियत पे आए और नफ़रत के भाषण खुद देने लगे।
हम्म। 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 हम्म।
congress जब सांप्रदायिक नफ़रत और हिंसा में शामिल होती है, ये उनके आइडियोलॉजी के विपरीत है और आइडियोलॉजी के साथ धोखा है, बस इतना फ़र्क है।
हम्म। जी। हम्म। जी, जी।
तो अगर आपको मतलब इन दोनों के बीच में चुनना है, जिस जो अपने आइडियोलॉजी के खिलाफ जा रहा है उसके साथ आप लड़ सकते हैं कि आप अपने आइडियोलॉजी के खिलाफ जा रहे हैं और आपको सही जाना ज़रूरी है, जो हम लोग बाहर रह के कर रहे हैं।
खिलाफ जा रहे हैं। हम्म, हम्म। हम्म।
लेकिन जिसकी आइडियोलॉजी ही यही है वो बहुत ज़्यादा खतरनाक है, बस इतना फ़र्क है।
हम्म। तो गुजरात मॉडल की in all of this context जिसमें हम बात कर रहे हैं, अगर मैं ये पूछूं आपसे कि what makes Gujarat model unique in the history of independent India, क्योंकि आप उसको नेशनलाइजेशन ऑफ एक गुजरात मॉडल बाद में, तो वो क्या है ऐसा उसका यूनिक फैक्टर?
बहुत बहुत सारी चीज़ें हैं, संक्षिप्त में मैं जवाब दूँ।
हम्म।
जब इस, इतनी बड़ा हिंसा होती है तो जो ज़ख्म होते हैं वो भरें कैसे?
हम्म। हम्म।
सबसे पहले चार चीज़ें ज़रूरी हैं। सबसे पहले है जिसको मैं एक्नॉलेजमेंट कहता हूँ कि हम कहें कि हुआ है, हम मानते हैं कि ये हुआ है।
हम्म।
और जो गुजरात में हम देख रहे हैं कि इसके बिल्कुल खिलाफ, मतलब उन्होंने कहा कुछ हुआ ही नहीं, अब क्या कह रहे हैं।
हम्म। हम्म।
इनफैक्ट इवन जॉर्ज फर्नांडिस वगैरह कहते ये सब तो होता रहता है, इसमें कोई ख़ास बात तो थी नहीं।
हम्म। हम्म, हम्म।
तो एक्नॉलेजमेंट।
हम्म।
दूसरा है पश्चाताप, रिमोर्स, कि हम दुखी हैं कि ये हुआ।
हम्म। हम्म। हम्म।
गुजरात में क्या हुआ, उन्होंने गौरव यात्रा निकाला, मतलब कि हमें ना सिर्फ हम दुखी नहीं हैं बल्कि हमें गर्व है ये हुआ।
हम्म। हम्म। गर्व है कि ये।
वो गौरव यात्रा मतलब कहीं और ऐसा नहीं हुआ है कि आप इतना ज़्यादा अपने आप को गौरवान्वित महसूस कर रहे हैं कि आप इस नरसंहार को अंजाम अंजाम दिया।
हम्म। आयोजित करे।
तीसरा जिसको रेपरेशन कहते हैं कि जो जो असरग्रस्त है उसको समाज और सरकार हाथ मिला के उनको उनकी सहायता ऐसे करें कि वो आर्थिक रूप से और बेहतर स्थिति में आए।
हम्म।
गुजरात पहला बड़ा हिंसा की घटना थी जहाँ पे सरकार ने कहा हम कोई रिलीफ नहीं करेंगे, कोई rehabilitation नहीं करेंगे।
हम्म, कोई रिलीफ नहीं, कोई rehabilitation नहीं।
दुख की बात यह है कि ये मुजफ्फरनगर में भी हुआ उसके बाद और फिर दिल्ली 2020 में भी हुआ,
तो स्टेट अब सिर्फ बाईस्टैंडर नहीं है, एक एक्टिव पार्टिसिपेंट है।
पार्ट हो गया है।
जी।
तो ये तीसरा और चौथा न्याय, इंसाफ, ये चार चीज़ें ज़रूरी हैं।
जस्टिस।
और इंसाफ को किस तरह से तोड़ा मड़ा मोड़ो मरोड़ा गया है, तो ये सारे चीज़ों को मिलाते हुए इस रास्ते में हम चले हैं। मैं नेली और इस सब की बात मैं किया, इनफैक्ट नेली में इंसाफ तो बिल्कुल ही नहीं हुआ, एक व्यक्ति को भी चार्जशीट तक नहीं हुआ है नेली में।
हम्म। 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 अच्छा। हम्म।
तो लेकिन हम लोग एक अंजाम, मतलब ये उस अंजाम तक पहुंचा है जहाँ पे वो मॉडल अगर आगे चले, और बहुत गर्व से आज भी अमित शाह कहते हैं कि उसके बाद तो दंगे ही नहीं हुए, तो ये तो हमारी कामयाबी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब इतना दहशत आप पैदा करें और आप समझें कि ये वहाँ तो लोग मतलब अपना नाम छिपाना लगे।
हम्म। हम्म।
मैं ऑटो रिक्शा में जाता था, मैं एक साल वहाँ पे रिलोकेट करके मैंने लोगों के बीच में इंसाफ के लिए कोशिश की, बहुत मुश्किल दौर था।
हम्म।
लेकिन कई चीज़ें मैंने देखी कि मैं ऑटो रिक्शा में जा रहा हूँ, ऑटो रिक्शा में लोग हम अपने मतलब मज़हब का कोई ना प्रतीक रखते हैं, पर अगर कोई प्रतीक नहीं होता तो मुझे तुरंत पता है कि ये मुसलमान का है।
हम्म। मुसलमान है। हम्म, वो आपने बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ बोली। आजकल जब हम कैब में जाते हैं, ऑटो में जाते हैं, तो मैंने भी यही ऑब्जर्व किया कि पहले वो तस्बीह रखी होती थी या अल्लाह लिखा होता था, अब वो नहीं दिखता है।
नहीं, अब अब बिल्कुल नहीं।
जी।
जो होटल के नाम हैं वो ऐसे रख देते हैं।
जी, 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 जी। जी।
तो पहले हम लोग मतलब गर्व से, क्योंकि यही हिंदुस्तानी होने का मतलब ये था कि आप मुसलमान हैं, हम हिंदू हैं, कोई सिख है, कोई नास्तिक है, क्रिश्चियन है, हम अपना सर ऊपर उठा के ऊंचा रख के हम अपने हिसाब से ज़िंदगी और इबादत रहन सहन करेंगे, आप अपना रखिए, हम हमारी दोस्ती।
हम्म। जी।
आज वो नहीं रहा, वो बिल्कुल बदल गया है।
जी। हम्म।
वो गुजरात में पहले वो मॉडल मैंने देखा है कि लोग मुसलमान होना ही बहुत एक खौफ की बात हो गई।
जी। जी। तो अभी तक जो आपका रोल रहा वो ये रहा कि या तो आप as a officer on duty आपने एड्रेस किया जो communal violence की सिचुएशंस थी, या गुजरात के बाद कि आपने भाई ये कोशिश करी कि भाई एज अ पीस वर्कर आपने जो ट्रांजिशन किया और rehabilitation और उसमें
और शोध करता भी।
और तीसरी हैसियत शोधकर्ता रिसर्चर के तौर
जी जी जी। Researcher as as a researcher. तो लेकिन आपका एक बड़ा रोल इसमें भी है कि जब एक कमेटी बैठी कि भाई Communal Violence Bill के ऊपर जब ये एक्सेप्टेड होने लगा है, स्पेशली आपका उस आर्टिकल के कॉन्टेक्स्ट में कि भाई ये जो एक पूरा Communal Violence का एक पैराडाइम है, इसको स्टेट को एड्रेस करना पड़ेगा। तो दो चीज़ें मेरे जहन में आती हैं। एक तरफ आपने अपनी पूरी की पूरी जो एक करियर है as a state administrative officer वो छोड़ा और उसके बाद आप एक एक स्टेट कमेटी में पार्टिसिपेट कर रहे हैं to to form a bill against communal violence. तो पहले तो आप ये बताइए Communal Violence Bill क्या है और आपका डिसीजन क्या, आपको क्यों लगा कि अभी भी state as a factor can play a big role in this?
देखिए, सरकार की जिम्मेदारियों से बहुत ज़रूरी है कि हम उसको मानें।
जी।
जैसे गांधी जी स्ट्रॉन्ग स्टेट नहीं चाहते थे।
जी।
मैं उससे सहमत नहीं हूँ क्योंकि बहुत जहाँ बहुत असमानता है, अन्याय है, पैसों के ज़ोर पे या सत्ता के ज़ोर पे, तो हमें एक एक अच्छा स्टेट की जिम्मेदारियाँ क्या होनी चाहिए उसको हमें उसका कोई विकल्प नहीं है।
हम्म।
अगर कोई बहुत बड़ा सांप्रदायिक हिंसा होती है तो सरकार की शक्ति के बिना उसको रोका नहीं जा सकता या उसको प्रिवेंट नहीं, दो, दो, दोनों।
हम्म। हम्म। ना वो हो सकता ना उसको रोका जा सकता, दोनों ही चीज़ें। जी।
तो सरकार, एक बेहतर सरकार किस तरह का हो और अच्छे कानून कैसे हों, इसके बारे में भी काम करना ज़रूरी है।
जी जी।
पर मैं एक चीज़ कहना चाह रहा हूँ कि उम्र भर मैंने कोशिश की एक बेहतर सरकार जिसमें कानून और ये सब शामिल हैं, पर अब मैं इतने सालों के बाद मैं ये समझ रहा हूँ कि एक एक अच्छी सरकार सिर्फ एक अच्छे समाज के अंदर बस सकता है।
हम्म। हम्म, जी जी।
आप सुधार समाज में नहीं लाएंगे तब तक सरकार में आप जो भी आप कानून बनाएं,
हम्म। वो सरकार में वही लोग आके क्योंकि पार्टिसिपेट करते हैं।
बिल्कुल कई तरीके हमने उन्नीस सौ पचास के संविधान में कहा कि छुआछूत, अनटचेबिलिटी
हम्म।
गैर कानूनी ही नहीं बल्कि गैर संवैधानिक है, लेकिन आज भी छुआछूत जारी है।
हम्म। हम्म। जी।
तो पर इसका ये मतलब नहीं है कि हमें कानून नहीं बदलना चाहिए, लेकिन हमें ये समझना चाहिए कि सांप्रदायिक हिंसा तब तक और नफ़रत तब ख़त्म होगी जब समाज में
जी जी जी। आप ये कह रहे हैं कोई एक फैक्टर नहीं है, अगर आपका अच्छा कानून भी होगा, अगर लोग अच्छे नहीं होंगे तो वो जो इंस्ट्रूमेंटैलिटी है कानून की वो वैसे इस्तेमाल नहीं की जाएगी।
लेकिन इसका ये मतलब भी नहीं है कि हमें कानून पे काम नहीं करना
नहीं करना। जी। तो अब आप क्योंकि we have a clarity on this, तो आप जब Communal Violence Bill को ड्राफ्ट कर रहे हैं या आप लोग जिन साथियों के साथ मिलकर ड्राफ्ट कर रहे हैं, तो आपने ऐसी क्या यू नो ड्राफ्टिंग करी बिल की जिससे आपको लगा कि शायद हिंदुस्तान के कॉन्टेक्स्ट में ओवरऑल जो अपैरेटस इवॉल्व हो उसमें इन चीज़ों को अवॉइड किया जा सकता है?
चाहिए। जी, एन एन ई सी की का गठन हुआ था जिसमें सोनिया गांधी उसके अध्यक्ष थे और प्रधानमंत्री को ये एडवाइस करने का ग्रुप था कि सामाजिक न्याय से संबंधित कानून के प्रस्ताव तैयार करना।
हम्म। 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 हम्म।
और इसमें आजकल बहुत ये BJP के कार्यकर्ता इसको गलत मानते हैं, लेकिन आखिर दुनिया के हर हर देश में राष्ट्रपति प्रधानमंत्री अपने एडवाइजरी ग्रुप्स बनाते हैं।
हम्म। जी।
फाइनली फैसला उनको करना होता है, लेकिन एडवाइजरी ग्रुप मतलब अगर उस सरकार ने माना कि हमें ऐसे लोगों के का एक ग्रुप बनाना है जो हमें सलाह देगी कि हम बेहतर मतलब न्याय कैसे दिला सकते हैं सामाजिक समाज के पिछड़े वर्गों को के लिए, उस हैसियत से मैं उसका सदस्य रहा।
जी। हम्म। जी। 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 जी।
हमने एक जिम्मेदारी ली, वो था Communal Violence Bill बनाने का। फरहा नकवी और मैं, इन दोनों को ये इसकी जिम्मेदारी में दी गई थी।
जी। जी।
हमारे कानून के मसौदे से पहले इनफैक्ट होम मिनिस्ट्री ने एक और ड्राफ्ट तैयार किया था।
हम्म। ड्राफ्ट तैयार किया।
वो ड्राफ्ट ये कर रहा था कि सरकार को और मजबूत करना, ऑलमोस्ट जैसे टेरर लॉज में आ, उस टाइप के पावर्स।
जी। जी, यूएपीए और इन सब में। जी जी जी।
उसमें हम हमारी ये बहस थी कि क्या गुजरात के वक्त में सरकार, और आप चौरासी की भी बात करें, क्या गुजरात के वक्त में या चौरासी के वक्त में इसलिए उस सांप्रदायिक हिंसा को रोका नहीं गया क्योंकि सरकार के पास शक्तियां नहीं थी, या इसलिए कि सरकार नहीं चाहती थी।
जी। विल नहीं थी। जी।
तो मैंने जो उदाहरण दिया था, एक जूनियर ऑफिसर, एक यंग ऑफिसर की इच्छा शक्ति काफ़ी थी कि आप दंगा रोकें, तो शक्तियों की तो कमी थी ही नहीं, और और शक्तियां अगर हम देंगे तो वो हमेशा पीड़ित माइनॉरिटी के खिलाफ ही इस्तेमाल होगा।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो हमने कहा हम ऐसा कानून नहीं बनाना चाहते हैं जो सरकार को और मजबूत करे, बल्कि ऐसा कानून बनाते हैं जो पीड़ित नागरिक को और मजबूत करे।
जी। और मजबूत करे। जी।
तो जो हम हमने पहले बात की थी उससे जोड़ते हुए अगर मैं मान हम मानते हैं कि जिसको हम दंगे कहते हैं, दंगे इसलिए होते हैं क्योंकि सरकार चाहती है कि वो हो, और सरकार कैसे इस इसको आ, मतलब जामा देती है, सरकार कुछ नहीं करे, मतलब इन एक्शन।
हम्म।
लगभग आप हर एक बड़े सांप्रदायिक हिंसा या दंगा का की कहानी देखेंगे तो ये बात बार बार निकलेगी कि सरकार, पुलिस ने कुछ नहीं किया, पुलिस ने होने दिया, आर्मी को भी नहीं बुलाया, खुद भी कुछ नहीं किया और कुछ घंटों तक, कुछ दिनों तक उसको चलने दिया।
हम्म। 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 जी।
आज आ, मतलब हमने ये महसूस किया कि उसको हम अपराध ही नहीं मानते हैं, इन एक्शन जिसको तो
जी। अकाउंटेबिलिटी ऑफ द स्टेट और उसके जी।
हाँ, क्रिमिनल अकाउंटेबिलिटी मतलब आपने नहीं एक्ट, जैसे मैंने खुद का उदाहरण दिया था, मैं जो मैंने खुद महसूस किया कि हिंसा शुरू हो गई चौरासी का दंगों का इंदौर में, और पुलिस कहती है कि we have orders not to act, हमें ये कहा गया कि हम कुछ नहीं करें, और ये बार बार हम देखेंगे।
क्रिमिनल अकाउंटेबिलिटी जी। जी। हम्म। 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 हम्म।
तो हमने बेसिकली इस कानून में ये प्रस्तावित किया था कि एक नया अपराध, और इसका अंग्रेजी में बताता हूँ फिर हिंदी में बताता हूँ, culpable inaction by public officials, मतलब आपराधिक इनएक्शन को क्या कहेंगे आप हिंदुस्तानी में, काम ना करना, मतलब इनएक्शन।
हम्म। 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 क्रिमिनल इनएक्शन। जी, जी।
तो मतलब सरकारी अधिकारी अगर अपनी जिम्मेदारी को ना निभाए और उससे सांप्रदायिक हिंसा जारी रहे, उसको एक अपराध के रूप में माना जाए।
हम्म। हम्म। देखा जाए, जी।
ये मोस्ट इम्पोर्टेंट हम ये कहें।
हम्म।
और मैं क्योंकि आईएएस अफसर रहा हूँ, कुछ भी हो अगर सरकारी अधिकारी जाने कि मुझे मेरे खिलाफ कानूनी कार्रवाई होगी तो कोई रिस्क नहीं लेगा।
हम्म। हम्म। हम्म, कोई नहीं लेगा, जी, जी।
और कैसे दंगा को रोकना है सब जानते हैं, क्योंकि जहाँ सरकारें रहीं लेफ्ट की या लालू प्रसाद की, जहाँ पे रोकना था रोका उन्होंने।
जी, जी, जी। तो आपका जो as an experience and an officer था, आपको समझ था कि चोट मारनी कहाँ पे है कि जिसका सबसे हाईएस्ट रिजल्ट निकले।
या और उससे हमने एक और चीज़ जोड़ी, और वो था जिसको हम कहते हैं कमांड रिस्पॉन्सिबिलिटी, कि आपने क्यों नहीं एक्ट किया, किस जगह से आपको आदेश मिला, आ, किस किसने किसके आदेश से, तो जितना ऊंचा जाना, मान लीजिए उन्होंने कहा कि मेरे एसपी ने कहा नहीं एक्ट करना, चलिए एसपी पूछे आपको किसने कहा, मुझे आईजी ने कहा, आईजी ने किसको कहा, डीजी को कहा, डीजी ने किसको कहा, मुख्यमंत्री ने कहा, चलिए ट्रेस ट्रेस करने के लिए, और वो सब अपराधी माने जाए, कमांड रिस्पॉन्सिबिलिटी, ये मुख्य बात थी।
जी। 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 जस्टिफिकेशन आप अपना जी, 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 जी। जी, जी। ऊंचा जाए वहाँ सब हो जाए। जी, ठीक। अब रिस्पॉन्सिबिलिटी ट्रेस करें। जी, जी। अपराधी माने जाएंगे। जी। जी।
दूसरा जो जो थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, मैं ब्रीफली एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ।
हम्म।
हमारी जो पूरी क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है, इस इस विचार, इस सोच पे बनाई गई है कि सरकार विक्टिम के साथ होगा, जो पीड़ित है उसके साथ तो सरकार होगा ही, उसकी कोई जिम्मेदारी नहीं होनी चाहिए, आ, आ, क्योंकि इसलिए पब्लिक प्रोसिक्यूटर, सरकार मतलब केस विक्टिम की तरफ से नहीं होता है, पब्लिक प्रोसिक्यूटर की तरफ, सरकार की तरफ से होता है अक्यूज के जो दोषी माने गए हैं उनके खिलाफ।
हम्म। हम्म। जी। जी। हम्म।
लेकिन वास्तविकता अगर ये है कि सरकार मतलब पीड़ित के साथ नहीं है बल्कि मारने वाले के साइड में है, तो पीड़ित के साथ फिर कुछ भी नहीं है ना, उसकी कोई भूमिका नहीं है उस कानूनी प्रक्रिया में, और उसकी रक्षा में ही कोई नहीं खड़ा।
हम्म। हम्म, जी। हम्म।
और यही हम स्थिति देखते हैं। तो दूसरा जो हमने किया था विक्टिम राइट्स, कि पूरी कानून, कानूनी प्रक्रिया में विक्टिम को अधिकार होना चाहिए कि मैं अपना वकील रख, मैं अपने वकील रखूँगा, मैं वो तो आज भी रख सकते हैं, लेकिन उसकी मैं खुद अपने विटनेसेस लाऊँगा, मैं भी क्रॉस एग्जामिनेशन करना चाहूँगा, जो अभी सिर्फ पब्लिक प्रोसिक्यूटर कर रहे हैं। ये victim rights during the trial, ये हमारी दूसरी चीज़ थी। और तीसरे थी रिलीफ एंड rehabilitation, जिसकी बात हम करें कि सरकार को ये अधिकार नहीं होना चाहिए कि इसमें तो हम कुछ नहीं करेंगे, इसमें हम इतना देंगे, इतना हम नहीं देंगे। गुजरात में जैसे सरकार ने ना के मतलब रिलीफ तो बिल्कुल ही नहीं किया और जो कॉम्पनसेशन मनी भी बहुत बहुत कम दिया। यही मुजफ्फरनगर की कहानी थी और ये दिल्ली की कहानी। दिल्ली में तो और भी ज़्यादा दुख की बात है क्योंकि दूसरी सरकार थी केंद्र में और यहाँ, लेकिन उनने रिलीफ rehabilitation आपने खुद देखा ना के बराबर किया और कॉम्पनसेशन आज तक भी नहीं आ, मिला है ज़्यादातर लोगों को।
केजरीवाल जी। हम्म। हम्म।
और हम हम लोग एक बड़ा केस लेके अब
हम्म।
हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट जाने में की तैयारी में है, क्योंकि सरकार ने अपनी जिम्मेदारी नहीं। तो हम तीसरी चीज़ ये कहना चाह रहे थे कि राष्ट्रीय स्टैंडर्ड हो जो कानूनी बाध्य हो कि अगर दंगा होता है तो आपको ये ये रिलीफ करना, रेस्क्यू करना होगा, रिलीफ करना होगा, ये कॉम्पनसेशन देना होगा, ये विक्टिम के लिए आपको ये सहायता देनी होगी।
कुछ समय पहले हमने डॉक्टर शाह शाहरुख आलम जो एडवोकेट हैं उनका ओपिनियन किया था, तो उन्होंने हेट स्पीच के पर्सपेक्टिव से बात की थी, जो टॉर्ट लॉ है कि compensation from the perspective of state, victims right, तो कहीं ना कहीं पैरेलल मैं ड्रॉ कर पा रहा हूँ कि
जी हाँ जी, नहीं, ये सभी हम लोग जुड़ने की मतलब हस्तक्षेप करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ये कानून हो जाता है तो बहुत कुछ बदलता है।
जी। हम्म। जी। जी, क्यों नहीं हो पाया ये का-, कानून, क्या रुकावट आई?
इच्छा शक्ति नहीं थी, राजनीतिक साहस नहीं थी।
लेकिन congress थी जिसने कमेटी बिठाई, उसी ने आपको अपॉइंट किया, उन्होंने ही चाहा कि इस तरह कोई बिल आए।
तो पार्टियों में ये मतलब अलग-अलग विचार के लोग होते हैं।
जी।
आखिर जो होम मिनिस्ट्री से जो पहला मसौदा आया था वो बहुत खतरनाक था, जैसे मैंने कहा।
हम्म, हम्म।
आ, हमारा जो मसौदा था उसमें भी बहुत बहस हुई और आ, बहस में ये बात भी उठी बार-बार कि इससे ये राजनीतिक रूप से आपके लिए बहुत कष्टदायक होगा।
हम्म।
सोनिया गांधी ने बहुत साफ कहा कि राजनीति मुझ मुझ पे छोड़िए, सही क्या है, गलत क्या है, ये बताएँ।
हम्म। हम्म।
और सबको, सबने माना कि ये बहुत सही है अगर ऐसा कानून हुआ, लेकिन आखिरी वक्त में किसी ने इसका, इसको सपोर्ट नहीं किया।
हम्म। सपोर्ट नहीं इंक्लूडिंग सोनिया गांधी।
और नहीं, सोनिया गांधी तो सरकार में थी नहीं।
सरकार में नहीं थी, अच्छा, वो सोचा।
जो सरकार के अंदर जो, जो थे उन्होंने मतलब वो सारे कदम नहीं उठाए जिसके अगर आप सचमुच एक कानून लाना चाहते हैं, उसको इंट्रोड्यूस करने का तो उनके पास शक्ति थी, रिजेक्ट करें अलग बात है, लेकिन उनके पास नंबर्स थे।
जो हम्म। नेसेसरी से। हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन नहीं,
But why could Sonia Gandhi not influence her own ministers?
Sonia Gandhi को हम, हम एनएसी में कई चीज़ें हैं जो प्रस्तावित किए गए थे जो
क्योंकि मुझे आपने कुछ देर पहले बोला कि आप वाजपेयी से मिलने गए तो कहीं इच्छा शक्ति ना होना या, या इस तरह से कि हाथ पे पावर, मतलब आज की डेट में हम देखते हैं कि even Rahul Gandhi, I mean he is powerful enough to motivate and mobilise all of Congress all together.
हम्म, ji जी।
मैं समझना चाह रहा हूँ, मतलब मेरा कोई इसमें वो नहीं है, I am just trying to understand कि कॉम्प्लेक्सिटी क्या है और क्या है।
देखिए, कॉम्प्लेक्सिटी ये है कि सरकार एक चुनी हुई सरकार है और बहुत अच्छे काम मनमोहन सिंह जी की सरकार ने किए और कुछ चीज़ों से हम असहमत भी हो सकते हैं।
जी। जी। जी।
उन्होंने बहुत सारे लोग उनको एडवाइस करते हैं, उनमें से एक ग्रुप ये है जो मानती है कि पीड़ित जो माइनॉरिटीज़ हैं, एस सी एस टी है और जो मजदूर हैं, उनके पक्ष में हमने कानून प्रस्तावित किए।
जी। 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 जी।
कई उन्होंने एक्सेप्ट किए, कई नहीं किए।
जी।
और सोनिया गांधी बहुत क्लियरली कहती थी कि हमारा काम सिर्फ एक एडवाइस देने का है और अंत में फैसला प्रधानमंत्री अपने कैबिनेट में करें।
जी। तो एक तरीके से ये बात है कि आप ठीक है, आप बाहर से हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि आप गवर्न कर सकते हैं इनसाइड इसको।
नहीं।
तो अ, एक अ, जो इम्पोर्टेंट फैक्टर अ, निकल कर आता है इन सब डिबेट्स में, वो ये आता है कि even though there can be a secular centrist government जो पावर में हो, लेकिन उसके बावजूद जो पॉपुलर एटीट्यूड्स हैं, और क्योंकि आपने बीच में एक इशारा भी किया कि ठीक है सरकार के हाथ में शक्ति है, बट इच्छा शक्ति पॉपुलर नैरेटिव से आती है और सोशल मूवमेंट से आती है और समाज के अंदर से आती है।
से, से, स, समाज के अंदर से आते हैं।
और यही बात आपने अपनी जो फॉरगेटिंग, जो between memory and forgetting massacre and the Modi years in Gujarat में जब बाबरी मस्जिद के ढाने पे जो आपने बात रखी है, उसमें आपने बोला कि एक पिविटल मोमेंट था हिंदुस्तान की तारीख में कि नेशनल लेवल की पॉलिटिक्स में एक ऐसा popular act of a far right you know movement, उसको एक्सेप्ट कर लिया गया, उसके खिलाफ पूरी तरीके से कार्रवाई नहीं हुई, और जो सारी चीज़ें एक बहुत अज्यूम्ड होती कि भाई ये एक्शन होते, तो कहीं ना कहीं वो एक एंट्री पॉइंट थी पॉपुलर पॉलिटिक्स की, और जहाँ पे वेडिंग हुई पॉपुलिज्म की और स्टेट की।
जी। हम्म। congress की का जो इतिहास है, नेहरू जी के वक्त में आई थिंक उसके सेक्युलर कन्विक्शन सबसे मजबूत थे।
जी।
शास्त्री जी को कम समय मिला।
जी।
इंदिरा गांधी के पहले दौर में बाकी दिक्कतें नहीं हो रही, पर आई थिंक सेकुलरिज्म पे उनका यकीन मजबूत रहा।
जी।
लेकिन उनके 1977 के हार के बाद जब वो 80 में दोबारा आए, तब से हम देख रहे हैं कि वो भी समझौता करने लगी, जैसे गाय हत्या के मामले में या और और मामलों में।
हम्म। हम्म, हम्म।
और राजीव गांधी के वक्त में बहुत गंभीर रूप से मुझे लगता है कि उनकी उनकी कॉम्प्रोमाइज़ रहे शाहबानों के मामले में, अयोध्या के दरवाज़ों को खोलने के मामले में।
कॉम्प्रोमाइजेस हुए। जी। जी।
लेकिन फिर भी जो इसका सबसे ज़्यादा पतन तो 1992 में ही हुआ, क्योंकि ना सिर्फ मतलब कई स्टेप्स लिए जा सकते थे उस भीड़ को वहाँ पे इकट्ठा होने की इजाज़त ना मिलती, और भीड़ के इकट्ठा होने के बाद जो कार्रवाई हो सकती थी वो नहीं हुई।
हम्म।
लेकिन मैं मानता हूँ कि सबसे कल्पेबल, सबसे गंभीर शायद ये बात हुई कि उसके 36 घंटों तक गिरने के बाद वहाँ एक छोटा सा मंदिर बनाने की का वक्त दिया गया।
अच्छा, जी।
और क्योंकि तब तक एटलीस्ट संभव था ये सोचना कि चलिए मस्जिद गिराएगा, मस्जिद दोबारा बनाया जाए उसी जगह पे, पर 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 एक बार मंदिर वहाँ बन गया तो उसका स्वरूप बदल गया।
वो फिर एक आस्था का मसला दोनों तरफ से बन गया। हम्म। जी।
हम में से कई लोग मानते हैं कि आज़ाद हिंदुस्तान के सबसे मतलब त्रासदी के जो वक्त अगर हम गिने तो पहला है गांधी जी की हत्या और फिर बाबरी मस्जिद का गिराना।
बाबरी का ढलना, ढहना।
क्योंकि बाबरी मस्जिद एक पुराना मस्जिद ही नहीं था बल्कि एक एक प्रतीक था उस वादा का कि हर मज़हब के लोगों को बराबर के हक
It was also representative of the social contract जो मुसलमानों ने अपनी इवन Partition के कॉन्टेक्स्ट में भी एक वादे की तरह एक सेकुलर स्टेट से किया था।
किया था। और मैं अली एक इस इस वक्त में याद कराना चाहता हूँ गांधी जी की आखिरी जो जो दो हफ्ते पहले उनके मारे जाने के दो हफ्ते पहले उन्होंने आखिरी उपवास और शायद सबसे महान उपवास उनका वो था। बहुत ज़्यादा आक्रोश था, शरणार्थी हज़ारों हज़ारों की संख्या में थे, रेल के रेल भर के लाशों से आ रही थी दोनों तरफ। उस माहौल में इवन लोग बताते हैं कि नेहरू, पटेल, आज़ाद ने भी गांधी जी को कहा कि ये सही वक्त नहीं है, उन्होंने कहा यही सही वक्त है। उनकी मांगें क्या थी? जो पहली मांग तो बहुत लोग जानते हैं कि एक हिस्सा जो ख़जाना का था वो पाकिस्तान का हिस्सा ना दिया जाए। तो गांधी ने कहा कि नहीं, भाइयों में अलग हो सकते हैं भाई, लेकिन भाई हैं, उनको अपना बराबर का हिस्सा मिलना चाहिए। लेकिन दूसरी जो मांग थी वो वो इससे भी बहुत अहम थी और इस वक्त में उसको याद करना बहुत ज़रूरी है। उस वक्त कनॉट प्लेस में दिल्ली में जो मस्जिद थी उसके अंदर मूर्तियाँ रख दी गई थी। जो दरगाह है मेहरौली में उसके अंदर मूर्तियाँ रख दी गई थी। हिंदू महासभा और आरएसएस की तरफ से ये कैंपेन था कि अब मुसलमानों की यहाँ कोई जगह नहीं है और सारे उनके जो इबादत घर हैं अब हम मंदिरों में उसको परिवर्तित करेंगे।
हम्म। हम्म।
गांधी जी का ये बात के बहुत स्पष्ट था कि कोई भी मतलब असली धर्म का की जगह नहीं हो सकती है जो दूसरे मज़हब के आ, के अपमान पर या उसके साथ हिंसा पर आधारित हो।
जी।
उस नाते से मुझे इतना भी शक नहीं है कि वो जो आलीशान भवन बना है अयोध्या में उसको कभी वो मंदिर मानते नहीं। तो उनकी दूसरी मांग ये थी कि पूरी इज्जत के साथ आ, हम आ, ये मस्जिदों को, दरगाहों को अपने मुस्लिम भाइयों और बहनों को हम वापस करें और कहें कि आपकी इबादत का घर है, हम इसका पूरा सम्मान करें। कहते हैं कि पहले दिन में इरफान हबीब उस वक्त उन्नीस साल के थे, जो इतिहासकार हैं हमारे, वो खुद बताते हैं, मुझे बता रहे थे कि पहले दिन लगभग उन्नीस दस हज़ार लोग दिल्ली के सड़कों में उनके मांगों के समर्थन में निकले।
जी।
पांचवें दिन में एक लाख लोग उनके समर्थन में निकले। उनकी सारी मांगों को स्वीकार किया करना पड़ा। हिंदू महासभा आरएसएस ने दस्तखत करके स्वीकार किया कि ये मस्जिदों को और
ये कौन लोग थे जो गांधी के पीछे खड़े हो गए? आज के डेट में आ, उस तरह का मूवमेंट, इवन दो Partition आप अगर देखें कि जो Partition के दौरान वायलेंस हुआ है बिटवीन कम्युनिटीज़, उसकी कॉम्प्लेक्स हिस्ट्री है, उस पर हम नहीं जाएंगे, लेकिन जो भी हुआ बिटवीन कम्युनिटीज़ वो एक बहुत बड़ा बैगेज था इमीडिएट, और उसके बावजूद इतनी बड़ी मांगे इमीडिएटली लेना।
जी
और इसको मैं इससे कनेक्ट करना चाहूँगा कि आपका जो आर्टिकल है सोनिया सैडली communal violence का नॉन, और अभी जो आपने स्क्रोल में जो पूरा वो किया कि 2024 के इलेक्शन में इवन टुडे, I mean मैं इस पे बिल्कुल ये नहीं बोलूँगा कि राहुल गांधी अच्छे नेता नहीं है, अच्छा काम नहीं कर रहे हैं, but sadly even he is not able to pick up Muslim issues.
नहीं वो वो हम्म
अगर he is representative of the Gandhi ideal, he is not been able to, जो आपने अभी उदाहरण दिया कि in the worst of times, this was, this is not the worst of times, in the worst of times he was able to take a position जो बहुत ही ज़्यादा नापसंद होने वाली पोजीशन थी।
yeah yeah worst of times, yeah जी ये कहना कि आज हम हर चीज़ की बात करेंगे लेकिन मुसलमानों की बात नहीं करेंगे, मान लीजिए कि आप नाजी जर्मनी के बीच में ज़िंदा थे और ज़रूर कई चीज़ें गलत हो रही होंगी, तो आप कहें कि हम हर चीज़ की बात करेंगे लेकिन यहूदियों की बात नहीं करेंगे, तो इतिहास आपको किस नज़र से देखेगा?
जी। जी। जी।
आज मुसलमानों पे जो हिंसा का दौर, हेट स्पीच, lynching, ये सब जो चल रहा है, ये आ, मतलब मुसलमानों और और कुछ हद तक क्रिश्चियन लोगों के के ऊपर जो हिंसा है वो एक्चुअली संविधान पर हिंसा है।
जी।
और इस देश की पूरी जो कल्पना, जिसको आइडिया ऑफ India, उस आइडिया आइडिया क्या था?
हम्म।
अमेरिका के प्रेसिडेंट बाइडन ने कहीं ये कहा कि अमेरिका एक एकमात्र देश है जो एक ज़मीन का टुकड़ा ही नहीं है बल्कि एक आइडिया है। मैं उनसे सहमत नहीं हूँ। India एक ज़मीन का टुकड़ा बिल्कुल ही नहीं है, उससे बहुत बढ़ के एक आइडिया है कि इस पूरे हमारी बहुत कमियां रही जाति की और महिला उत्पीड़न की, लेकिन ये एक ऐसा ज़मीन का टुकड़ा था, एक ऐसा ऐसी जगह थी जहाँ हर मज़हब के लोग आए और आगे बढ़ने की जगह, जैसे मौलाना आज़ाद ने कहा कि कई कारवां आए लेकिन आगे बढ़ने की जगह यहीं रुक गए और इसी को अपनाया और इन सबको मिला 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 मिली जुली जो वो इतिहास रहा है उसकी रक्षा या उसके ऊपर वार जो ज़रूरी था।
नहीं ठहरे।
आपने कहा हिम्मत क्यों नहीं कर पा रहे हैं आज? वही नैतिक नैतिक साहस, राजनीतिक साहस की कमी ज़रूर है, ये मैं बहुत क्लियरली कह रहा हूँ। आप कहीं कहीं तो जब सॉफ्ट हिंदुत्व की बात करते हैं, हमारे दोस्त मनोज झा जो बहुत बढ़िया एमपी हैं, हम लोग कहीं बैठे थे, वो कह रहे थे कि ये सॉफ्ट हिंदुत्व क्या है? कोई सॉफ्ट शैतान होता है, फिर कोई हार्ड शैतान होता है, हिंदुत्व तो हिंदुत्व ही है।
जी।
तो कि आप एक आइडियोलॉजिकल बैटल फाइट कर रहे हैं और आपका फाइट करने का तरीका है कि आप जैसे ही हम दिखना चाहते हैं, तो कहाँ आप आइडियोलॉजी फाइट कर रहे हैं? कहीं मुझे लगता है कि ये मुसलमानों के साथ ही नाइंसाफ़ी नहीं है, बल्कि हिंदुओं के साथ भी नाइंसाफ़ी है। क्यों? क्योंकि आप ये मान रहे हैं कि हर हिंदू के दिल में आज नफ़रत है और हर हिंदू आपके लिए वोट नहीं देगा अगर आप सेक्युलरिज्म की बात करें या माइनॉरिटीज़ के हकों की बात करें। मैं नहीं मानता कि ये सही है। तो आप एक इसको करते हुए आप मुसलमानों के साथ, मुसलमान जो आबाद नागरिक हैं उनके साथ नाइंसाफ़ी भी कर रहे हैं और हिंदू समाज के बहुत सारे लोग जो ऐसे नफ़रत पे यकीन नहीं रखते उनके साथ भी नाइंसाफ़ी कर रहे हैं, उनके साथ भी एक तरह से धोखा कर रहे हैं।
मैंने बहस congress के वरिष्ठ नेताओं से कई, कई बार बहस की है। मैंने कहा कि उन्होंने कहा अगर आप ये, हम तो इसलिए कर रहे हैं ताकि हम पावर में आएँ, अगर हम सेकुलरिज्म की बात आगे करेंगे तो हम पावर हार जाएंगे, फिर क्या फ़ायदा।
हम्म।
<laughs> तो मैं एक तो इनको कहता हूँ कि कुछ लड़ाइयाँ हैं, अगर मान लीजिए कि आप हार जाएंगे क्योंकि आपने सही किया, तो ऐसी लड़ाई लड़ना बहुत ज़रूरी है। अगर गांधी जी इसी तरह से सोचते, हाँ बिल्कुल,
गांधी का मरना हिंदुस्तान को जिंदा रखने में,
उसी से हम जिंदा, मतलब आज आप और मैं सर ऊंचा रखते हैं अपने देश के बारे में, क्योंकि उन्होंने उस वक्त वो फैसला लिया जो बहुत कम लोग ले पाते हैं। ये सही है। नेल्सन मंडेला हैं जिन्होंने उस तरह के फैसले किए हैं, बहुत कम लोग इतिहास में आते हैं और हम हमारा हमारी खुशकिस्मती है, गर्व है कि हमें वो रास्ता बताया गया, क्योंकि बहुत आसानी था कि हम एक नफरती देश के रूप में जन्म लेते, लेकिन हमने उस उससे इनकार किया।
जी।
तो वो वो नैतिक शक्ति की ज़रूरत है। लेकिन मैं ये भी मानता हूँ कि जो नैतिक रूप से सही है वो मेरे ख्याल में राजनीतिक रूप से भी सही होगा, क्योंकि अगर मैं हिंदुत्ववादी हूँ तो मैं congress के लिए क्यों वोट दूँ?
सही होना चाहिए। हम्म। जी।
मैं तो जो असली जो सौ साल से काम कर रहे हैं मैं उन्हीं को लिए तो वोट दूँ।
बिल्कुल।
और अगर मैं सेक्युलर हूँ तो आपके ऊपर यकीन कैसे करूँ?
हम्म।
I feel कि बहुत स्ट्रांगली congress में जो अभी भी बहुत चीज़ों में राहुल गांधी सही कर रहे हैं, लेकिन मैंने नोट किया कि वो हर चीज़ की बात करते हैं लेकिन मुसलमानों की बात नहीं करते हैं।
हम्म। ये बहुत जल्दी से कई बार अगर करनी भी हो तो ऐसे करके निकल जाएंगे।
नहीं नहीं, क्या मतलब जिसको अंग्रेजी में कहते हैं capital M word which is Muslim, वो तो नहीं इस्तेमाल करेंगे।
ji. जी, जी, जी। नहीं करते, नहीं।
स्मॉल एम वर्ड जो माइनॉरिटी है वो यूज़ करेंगे, लेकिन जब माइनॉरिटी भी यूज़ करेंगे तो पहले कहेंगे S C S T O B C and minority, S C S T O B C मजदूर किसान एंड माइनॉरिटी, इस तरह से करेंगे।
हाँ, एग्जैक्टली। करेगा। ji. हम्म। हम्म।
आ, ये नहीं स्पष्ट रूप से lynching सीधा उसका सामना करना, हेट स्पीच का सीधा सामना करना पड़ा है।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
मुझे लगता है कि ये ये एक बहुत बड़ी कमज़ोरी है और आ, ये कोई सामान्य वक्त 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 नहीं है।
हम्म।
ये 2024 के चुनाव और इसके आगे पीछे जो हो रहा है ये तय करेगा कि किस तरह का देश हम अपने बच्चों के लिए छोड़ेंगे।
जी।
और जिस तरह का की नैतिक साहस गांधी और देश के बहुत सारे नागरिक, आप कह रहे हैं वो एक लाख लोग आज कहाँ हैं?
हम्म।
हैं सीए के प्रोटेस्ट में हमने देखा लोग निकले, और देश भर में मैं जब जाता हूँ इंसानियत अभी भी है।
मतलब क्रूरता भी बहुत है, नफरत भी बहुत है, लेकिन हम जहर काफ़ी फैला है, लेकिन अभी भी हम अपने आप को बचा सकते हैं।
लेकिन लेकिन एक सवाल मेरे सामने ये उठता है कि आपने जैसे ये बोला कि जो पॉलिटिकल विल है, तो इवन आफ्टर गांधी जब congress फेल होना शुरू हुई अलग-अलग मोमेंट्स पे, तो अलग-अलग मूवमेंट्स भी उससे कट के निकले।
हम्म, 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 सही।
जेपी मूवमेंट है या जितने भी एक मुख्तलिफ जैसे वो कहते हैं। आज की डेट में वो जो मूवमेंट्स निकले थे उनकी भी जो रीजनल पार्टीज़ हैं, सपा है, आम आदमी पार्टी अभी रिसेंटली करप्शन के ऊपर उससे बड़ा कोई मूवमेंट रिसेंट हिस्ट्री में पॉलिटिकल नहीं हुआ है।
हम्म, हम्म,
बट मुजफ्फरनगर में भी communal violence बहुत बड़ा हुआ, एक पोग्रोम हुआ, दिल्ली में भी हुआ। आप बोलते हैं कि भाई ये एपिसोड्स कम हो गए हैं क्योंकि इनका बैगेज बड़ा है और उस पर हम आएंगे, लेकिन हुआ।
जी।
और दोनों जगह एक सो कॉल्ड समाजवादी सेकुलर विचारधारा रखने वाली पार्टियां थी।
हम्म,
तो आज as a minority, as a मुसलमान, जब मैं ये देखता हूँ कि पॉलिटिकल ऑल्टरनेटिव पहले अगर कोई सेंट्रिस्ट, कोई सेक्युलर, कोई लिबरल फेल करता था तो कोई एक ऑल्टरनेटिव होता था।
हम्म।
आज की डेट में तो कोई ऑल्टरनेटिव ही नहीं है।
नहीं, बहुत सही है जो आप कह रहे हैं। अ, ये विडंबना से मतलब आज की समस्या सिर्फ भाजपा नहीं है, अ, पूरा जो राजनीतिक, अ, अ, पूरा जो मतलब लेफ्ट टू राइट हम लोगों को इकोसिस्टम है, उस पर बहुत सारे सवाल हैं।
इकोसिस्टम
इसके बावजूद कि मैं, मुझे याद है जामिया में हम बैठे हैं, अ, जामिया में एक बार मैं कहीं, अ, टॉक दे रहा था, तो एक, अ, मुस्लिम नौजवान, अ, बहुत उदासी के साथ वो खड़े हुए, उन्होंने कहा कि, अ, मैं अपने देश को जितना भी प्यार करूं, जितना भी मैं इस देश के लिए करूं, मैं तो माइनॉरिटी ही रहूँगा। तो मैंने उनको जवाब दिया, अ, मतलब बिना तैयारी के मैंने ये कहा कि नहीं, मैं नहीं मानता हूँ कि आप माइनॉरिटी के हैं। मैंने कहा आप कैसे कह सकते हैं? मैंने कहा कि हम अगर लड़ाई इस देश में हिंदू और मुसलमान के बीच में होता तो ज़रूर आप माइनॉरिटी होते, लेकिन मैं नहीं मानता कि लड़ाई कभी भी हिंदू और मुसलमान के बीच में रहा है, Partition को छोड़ के। Partition के बाद लड़ाई उन लोगों के बीच में हो रहा है जो मज़हब का इस्तेमाल, अ, नफ़रत और सत्ता के लिए कर रहे हैं, और जो, जो लोग अपने मज़हब को मानते हैं लेकिन बाकी सबकी इज्जत करते हैं। मैं मानता हूँ कि मैं और आप दोनों दूसरे कम्युनिटी के हैं और हम मेजॉरिटी में हैं, इतना तो आज भी मैं कह सकता हूँ।
हम्म। हम्म।
उस मेजॉरिटी के बावजूद भी क्यों हमारे राजनीतिक दल, अ, वो साहस नहीं दिखा पा रहे हैं?
हम्म।
अ, अ, ये, ये बहुत बड़ा सवाल है। क्या वो इसलिए साहस नहीं दिखा रहे हैं? मैंने सबसे वरिष्ठ, अ, congress के नेताओं से मान लीजिए पूछा कि मध्य प्रदेश में क्या हुआ इस चुनाव में, छत्तीसगढ़ में क्या हुआ?
हम्म।
अ, जवाब काफ़ी खौफनाक था। उनने कहा कि आरएसएस के विचारधारा के लोग congress में हर स्तर में हैं और ब्यूरोक्रेसी में, पुलिस में भी इस विचारधारा के लोग घुसे हैं।
आ चुके हैं, जी।
तो ये जो secular parties, so called secular parties क्यों माइनॉरिटी के हक में, सेक्युलरिज्म के हक में और संविधान के हक में सीधा डायरेक्ट स्टैंड क्यों नहीं ले रहे हैं, उसके अलग कारण हो सकते हैं। एक कारण कि उनका यकीन ही नहीं है, और अगर ये सही है तो वो सबसे खतरनाक है कि उनका यकीन ही संविधान मूल्यों पे नहीं है, वो सिर्फ गलत पार्टी में है।
जी। हम्म।
ये एक कारण हो सकता है। एक के उन, उनका राजनीतिक साहस नहीं है आ, ये स्टैंड लेने के लिए, और उनको लगता है कि हर हिंदू अब कौन मुसलमान तो कहीं जाए जा ही नहीं सकता, और हिंदू में अधिकांश लोग अब रेडिकल हो गए हैं और वो हमारे खिलाफ जाएंगे।
हिंदुत्ववादी हो गया।
मुझे लगता है ये दोनों दोनों बहुत गलत एक राजनीतिक कैलकुलेशन है। ये एक सीधी लड़ाई है विचारों की, एक आइडिया जिसको कह रहे हैं, ये आइडिया ऑफ India की रक्षा की लड़ाई है, संविधान की रक्षा की लड़ाई है। इसमें हम लोग मतलब तात्कालिक फ़ायदे के लिए समझौते करने लगेंगे, इतिहास माफ़ नहीं करेगा इन, इनको। और बहुत हद तक भाजपा और आरएसएस की सफलता इस कारण से है कि जो सेकुलर विचारधारा के राजनीतिक दल हैं, लेकिन समाज में भी जो लोग हैं वो हिम्मत से, यकीन से बात नहीं उठा रहे हैं, लड़ नहीं रहे हैं।
हम्म।
मैं सिविल सोसाइटी की भी बात करूं जिसको हम एनजीओ सेक्टर कहते हैं, वहाँ भी मैं देख रहा हूँ कि ज़्यादातर लोग अब चुप होते जा रहे हैं इस दौर में कि कि सरकार अब बाकी कुछ बोलें, मैं गवर्नेंस की बात कर रहा हूँ, मैं एनवायरनमेंट की बात कर रहा हूँ, मैं फ़लाँ की बात कर रहा हूँ, उसके लिए जगह है, लेकिन इस विषय पे मैं बात करूँ तो बहुत खतरे हैं, तो इसलिए मैं कुछ नहीं कहूँगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो हम सब इस मार्टिन लूथर किंग ने कहीं कहा कि अंत में हम अपने दुश्मनों की, की के शब्दों को याद नहीं करूँ करेंगे, हम अपने दोस्तों की खामोशियों को याद करेंगे।
हम्म।
तो उस खामोशी का का असर भी है।
आपने इंडियन एक्सप्रेस में वो आर्टिकल लिखा जो सोनिया सैडली, वो जब जबकि इलेक्शन हारने के बाद सोनिया गांधी ये बोलती हैं कि शायद इस वजह से हम हार गए क्योंकि हमें मुस्लिम अपीजमेंट की पार्टी की तरह देखा जाने लगा है, और उसके रिस्पॉन्स में जो आपने ये पूरा का पूरा एक इंटेलेक्चुअल रिस्पॉन्स दिया अपने तरफ से, तो उसको थोड़ा तफसील से बयान कीजिए।
हम्म। सोनिया गांधी, क्योंकि मैं उनके साथ एनएसी में काम किया हूँ, बहुत स्ट्रांगली सेक्युलर माइंडेड हैं और जब उन्होंने ये कहा तो मैंने कहा कि मुझे दुख है कि एक किस्म की की रिग्रेट, और मैं congress में ये सुन रहा था 2014 के सामने कि हमने मुसलमानों के लिए और गरीबों के लिए बहुत कुछ किया, इसलिए हम हारे हैं।
हम्म। हम्म।
अब हमें मतलब मिडिल क्लास के लिए और हिंदू के लिए हमें बोलना चाहिए।
हिंदुओं के लिए। हम्म।
मेरा जवाब यह था कि आई विश आपने बहुत कुछ किया होता तो आप इस हालत में नहीं, नहीं होते।
हम्म। नहीं होता।
तो उस कॉन्टेक्स्ट में, और तो मैंने कहा कि मुसलमान आज एक तरह से हमारी राजनीति का अनाथ सा बन गया है। सभी राजनीतिक दलों में कभी भी इतने कम कैंडिडेट्स खड़ा भी ही नहीं किए हैं जो मुस्लिम आइडेंटिटी के हैं, और कैबिनेट में आप मंच में आप साथ में दिखना नहीं चाहते हैं। ये बहुत दुखदाई है कि हमारे 20 करोड़ मुस्लिम हैं जो बराबर के नागरिक हर तरह से इस देश के हैं। मैं कई बार कहता हूँ कि मुस्लिम एक ही समुदाय है जहाँ जो इंडियन बाय चॉइस है, क्योंकि आपके पूर्वजों को एक मौका था, वो चुनते कि इस्लाम पे आधारित एक देश में जाना चाहते हैं या हर मज़हब को बराबर का हक, उन्होंने इस देश को चुना, हम बाकियों ने तो चुना नहीं। तो आप मुसलमान इस देश के बराबर के नागरिक हैं और इस देश के प्रति उनके उनका मोहब्बत है, इस देश को उनके लिए उनकी ज़रूरत है, और उनके साथ इस तरह का कि हम उनको ऑलमोस्ट हाशिए में डालना चाह रहे हैं। कई वरिष्ठ मुसलमान भी मुझे कहने लगे कि हमारे लिए तो आप मतलब हमें हमारे बारे में चुप रहें ताकि हम बचे रहें। अब इस स्थिति में इसलिए मैंने वो लेख लिखा कि नहीं, आप हम, आप बराबर के नागरिक हैं और गलत है इस ए,
ये मुसलमान आपको खुद बोल रहे थे कि आप हमारे बारे में मत बोलिए।
हाँ, इससे हम बचे रहेंगे। और एक बड़े नेता जिनका नाम मैंने लिया, उन्होंने कहा कि हम चाहते, मैं चाहता हूँ कि मुसलमान अपने आ, हमारे रैलियों में आए, लेकिन टोपी पहन के ना आए, दिखे नहीं कि वो मुसलमान हैं, तो आ, आ जाएं।
टोपी पहन के ना आए। <laughs> जी, कि वो मुसलमान है, बस नंबर्स की तरह। जी।
तो तो इसके कारण से मैंने लिखा और बहुत पीड़ा के साथ कि ये मेरा देश नहीं है जहाँ पे मुसलमान को डर के, सहम के, बच के हाशिए में छिपना ज़रूरी है।
हम्म।
उस लेख को लेके बहुत बड़ी बहस छिड़ी। एक तरफ इनफैक्ट जो कम लोग जानते हैं, पाकिस्तान से इमरान खान ने
जो पिछले गुजरे प्राइम मिनिस्टर हैं।
गुजरे प्राइम मिनिस्टर, उन्होंने लिखा कि बहुत आप इसको पढ़िए तो जिन्ना साहब के नहीं होते तो हम सब इस हालत में होते, तो पाकिस्तान बना इसी कारण से बना।
जी।
<laughs> तो तो बहुत सारे लोगों ने फिर उनको जवाब दिया कि
<laughs> जस्टिफिकेशन वो कर रहे थे। जी।
तो उन्होंने कहा कि पाकिस्तान बना इसलिए हम इस हालत में हैं। तो वो एक बहस, एक तरफ की बहस हुई।
जी।
लेकिन मुख्य बहस ये उठी उस आर्टिकल से कि मेरे बहुत अच्छे पुराने दोस्त आज भी और देश के प्रमुख चिंतक भी हैं रामचंद्र गुहा, उनने कहा कि हम लोग चालीस साल से दोस्त हैं कॉलेज के वक्त से, लेकिन लिबरल्स, हर्ष जैसे, Harsh Mander जैसे लिबरल्स में ये दिक्कत है कि मुसलमानों के समाज के अंदर जो कमियां हैं उस पे वो कोई जिक्र नहीं करते हैं, ये कोई प्रगतिशील उनका लीडरशिप नहीं निकला है और हिजाब और इस तरह की चीज़ों के बारे में उन्होंने लिखा।
खामियाँ हैं।
कहीं एक तरह से उनके ये कहने से एक दुखती रग पे जैसे उंगली सी पड़ गई और आ, कभी उसके पहले या बाद में नहीं हुआ कि पंद्रह दिन इंडियन एक्सप्रेस ने एक पूरा पेज इस पे इतने लेख आए कि इसके इस डिबेट के ही इर्द गिर्द बातचीत रही और फिर पंद्रह दिनों बाद ने कहा अब तो हमें ख़त्म करना ही पड़ेगा।
हम्म।
फिर हम लोगों का आखिरी स्टेटमेंट्स दिए गए। मेरा ये जवाब था उन, उस पूरी बहस में कि ये, ये कोई शक नहीं है कि मुसलमान समाज के अंदर समस्याएं हैं और सुधार की ज़रूरत है, लेकिन हर समाज में, हर समाज में सुधार की ज़रूरत है। आप आज अगर पीड़ित हैं तो मैं आपके साथ शर्तों के साथ तो नहीं खड़ा हूँ कि आप, आपका गुड बिहेवियर हो, आप अच्छा, अच्छे रास्ते पे चलें, मैं बताऊंगा कौन से रास्ते से आपको चलना चाहिए, आप अच्छे रास्ते से चलेंगे तब मैं आपके साथ खड़ा हूँ।
हम्म। हम्म।
मैं, मैंने कहा कि my solidarity with you cannot be based on my condition of your good behavior by my definition.
हम्म।
आप पीड़ित हैं इसलिए मैं आपके साथ खड़ा हूँ और खड़ा रहूँगा। जहाँ तक समाज के अंदर सुधार की ज़रूरत है, हर समाज के अंदर सुधार की ज़रूरत है। अगर बातचीत ये होती कि हर मज़हब के जो कानून और नियम हैं उसमें महिला को समानता नहीं मिल रही है, इसलिए हम सब मज़हबों के कानूनों में सुधार लाएं, इस्लाम में ये सुधार होना चाहिए, हिंदू में ये होना चाहिए, क्रिश्चियन में ये होना चाहिए, वो एक अलग किस्म की बहस है, वो नहीं हुई है।
हम्म। जी। और उसमें स्पेस भी मुसलमानों को मिलना चाहिए कि वो इस इशू को किस तरह सोचते हैं।
हम्म। अब किस किस बिल्कुल, और और सुधार कैसे उसमें लाएंगे।
जी। कैसे? जी, जी। जी।
लेकिन अब तो कई मुस्लिम इंटेलेक्चुअल्स भी मुझे ये कहते हैं कि हम लोग खुद ही ज़िम्मेदार हैं अपने हालात के लिए।
हाँ।
वो बहुत ही गलत है। मुझे लगता है कि बिल्कुल ही आ, आ, मतलब खुद को ब्लेम करना जिस हालत में है, ये अ, देश क्यों इस जगह पे पहुंचा है उसमें मुसलमान उसके लिए ज़िम्मेदार नहीं है।
हम्म। अच्छा, अ, अभी तक तो आपने जो पूरा जो Communal Violence का किस्सा बताया वो एक तीन फेजेस में बताया और चौथा फेज़ आपने उस तरफ इशारा किया और हमने सोचा कि हम आगे उसको तफसील से आपके लफ्ज़ों में, अ, जानना चाहेंगे। तो ये जो 2014 से लेकर 2024 तक आपका ये जो पिछला 10 साल गुजरा है उसमें, अ, ये देखा गया कि हालांकि दिल्ली दंगा हुआ मुजफ्फरनगर के बाद, बट जिस, अ, नंबर ऑफ टाइम्स जो इस तरह के दंगे होते थे आज़ाद हिंदुस्तान में वो अक्सर होते रहा करते थे, लेकिन इसकी इंटेंसिटी और इसकी जो अमाउंट है वो कम हुई है और एक नया टूल डेवलप हुआ है जो फियर साइकोसिस का, और जो मैसेस के लेवल पे जो ये जो प्रोडक्ट ऑफ दंगा होता था वो डिस्टेंट होता था, एक रीजन में होता था, और एक अब नया लेवल का मॉब lynching और ये
lynching कई लोग नहीं समझते हैं कि इसका खतरा क्या है। आखिर lynching में जितने लोग मारे गए हैं, हालांकि सरकार उसका, उसके आंकड़े नहीं रखते हैं, हीट क्राइम ट्रैकर्स कुछ बने हैं, उतारे गए हैं, हम अब बन, बनाना चाह रहे हैं, लेकिन जितनी भी संख्या निकलेगी कुछ सौ लोग शायद इन दस सालों में मारे गए हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो आप सवाल पूछ सकते हैं कि किसी भी बड़े दंगे में हज़ारों में लोग मारे गए, तो इसकी क्या, इसका क्या महत्व है?
हम्म। हम्म।
lynching शब्द भी किसी हिंदी, किसी हिंदुस्तानी भाषा में इसके लिए शब्द भी नहीं था। lynching कहाँ से ये बात निकली है? lynching अमेरिका में इस, इसके, इसकी एक विशेष कहानी है।
हम्म।
लेट 1990 से 1960 तक lynching होता था।
हम्म।
क्या होता था कि एक 1890, हाँ, लेट नाइनटीन हाँ, सॉरी, लेट नाइनटीन सेंचुरी से।
1890 से से 1960 तक। जी, जी। जी, जी।
तो एक आदमी, जैसे एक अश्वेत अफ्रीकी मूल के आदमी को का lynching होता था, उसके लिए बहुत बड़ी, बड़ा हुजूम इकट्ठा होता था।
हम्म। हम्म। हम्म।
एक पिकनिक टाइप होता था, बच्चे भी आते थे और देखते थे उसकी एक एक उंगली को जिस तरह से काट के, उसके गुप्तांग को काट के, पब-, बहुत पब्लिक परफॉर्मेंस के तौर पे, और आखिर में उसको लटकाते थे।
हम्म। ये ये पब्लिक डिस्प्ले हो रहा है। जी, जी, जी। लटका दिया था।
तो अमेरिका में भी बहुत कम, बहुत मतलब इत-, साठ सालों में लगभग चार हज़ार ऐसी घटनाएं हुई होंगी।
और ये कौन ग्रुप से, कोई कोई खास ग्रुप था इसमें?
अ, नहीं, वाइट सुप्रीमेसिस्ट, कू क्लक्स क्लैन वगैरह हैं, पर एक जनरल मतलब उसमें सामाजिक उसका समर्थन बहुत बड़ा था।
जी, जी। कू क्लक्स क्लैन के बढ़ा था, जी।
अब उसमें, अ,
बल्कि फूको ने अपनी किताब में 16 सेंचुरी यूरोप का जिक्र किया है, जिसमें जो पब्लिक वो जो खींच के घोड़ों से और पूरा बदन फट जाना, तो जी।
उसको करते थे। ये, ये एक किस्म का जो उसका शब्द में थोड़ा, अ, परफॉर्मेटिव violence, violence as a performance, मतलब एक तमाशा के तौर पे एक प्रदर्शन के तौर पे जब हिंसा होती है।
जी। जी। जी।
तो वहाँ के इतिहासकार लिखते हैं, किसी एक इतिहासकार ने कहा कि एक lynching हज़ार lynching के बराबर था, जो पूरे देश में नदी और पहाड़ और से गुजरते हुए हर अफ्रीकी मूल के इंसान के दिल में बैठ के डर के तौर पे बैठता था।
हम्म। बैठ गया।
हमारा जो lynching आज है ये भी एक परफॉर्मेंस है।
हम्म।
ये lynching हमेशा ऑलमोस्ट इन एवरी केस एक वीडियो कैमरा, मतलब भीड़ अब देखने इकट्ठा नहीं होती है, लेकिन उसको फिल्माया जाता है मारने वाले लोगों के, और वो फिर सोशल मीडिया के माध्यम से मतलब लाखों लोग उसको देखते हैं।
हम्म। जी। रिजल्ट वही है कि हम्म। हम्म।
तो हर lynching दस हज़ार lynching के बराबर या एक लाख lynching के बराबर है, जो हर मुसलमान देश का हर कोने में हर मुसलमान के दिल में डर और बहुत सारे हिंदुओं के दिल में नफ़रत भरता है।
हम्म।
अब उसका उदाहरण, आखिर एक लड़के का जिसके नाम जुनैद था, उसका उसकी उसका lynching रेल में हुआ बहुत बुरी तरह से। देश के हर कोने में आपकी उम्र के ये नौजवान मुसलमान मुझे बताते हैं कि अब हम ट्रेन में जाते हैं डर लगता है। माँ कहती हैं कि मैं फ़ोन करूँ सलाम अलैकुम नहीं कहना, मतलब किसी को ज़ाहिर नहीं करना है, किसी के साथ खाना नहीं बांटना, किसी के साथ बातचीत नहीं करना, बहस में तो बिल्कुल नहीं, राजनीतिक बहस तो बिल्कुल ही नहीं करना, वगैरह वगैरह।
हम्म।
तो एक lynching का इतना असर हुआ कि 20 करोड़ मुसलमान अक्रॉस द कंट्री, एक सिपाही घुसे ट्रेन में, आपको याद होगा कुछ महीने पहले, और तीन मुसलमानों को को उन्होंने मारा।
हम्म। जी। हम्म। जी, वो शु- जो जी। मार दिया जी।
अगले दिन सुबह मेरी एक मुस्लिम कॉलीग हैं, वो मेरे कमरे के अंदर घुसी, ऑफिस के कमरे में फूट फूट के रोने लगी और मैंने बिठाया, मैंने कहा क्या हुआ?
हम्म।
उनने कहा कि तब जब से ये हुआ है मैं सो नहीं पा रही हूँ, सोच नहीं पा रही हूँ। मैंने कहा क्यों? एक ही एक ही ख्याल मेरे मन में आता है कि कि वो मेरे पिता हो सकते थे, वो मेरे भाई हो सकते थे। ये है असर lynching का। दंगा जितना भी बड़ा हो वो वो एक भौगोलिक एरिया में होता है, उसकी शुरुआत होती है, उसका अंत होता है।
सीमित है जगह।
Lynching का कोई शुरुआत कोई अंत नहीं। मतलब थियोरेटिकली अब अखलाक का ये हुआ तो कोई भी लगता है कोई आपके कमरे के घर के अंदर घुस के आपके फ्रिज में देखेगा कि आप क्या मीट या आप क्या खरीद के लाए हैं और उसके बेसिस पे आपका lynching हो सकता है। आप किसी अ, अ, दूसरे मज़हब के लड़की से बात करेंगे तो आपके साथ कुछ हो सकता है। इस तरह का एक जो lynching सांप्रदायिक रिश्तों में सबसे खतरनाक।
मोड़ है। और इसलिए हमने कारवान मोहब्बत शुरुआत की। बहुत संक्षिप्त में, क्योंकि गांधी जी से ये सीखा क्या किया था उन्होंने जब ये हिंसा शुरू हुई थी।
ज़मीन पे जो है
सबसे पहले वो वो गए
कनेक्टिंग विक्टिम्स के पास।
नवखोली में गए, जहाँ हिंदुओं की बहुत बड़ी संख्या में हत्या हुई।
हम्म।
उसके बाद बिहार में बहुत बड़ी संख्या में मुसलमानों की हुई, वहाँ पहुँचे। आज़ादी जब हमें मिली वो कलकत्ते में थे, वहाँ पे बहुत लंबा उपवास किया लोगों के बीच में जो इससे पीड़ित हैं। और तो मैंने तय किया कि हमारे लिए हमने अपने लिए फैसला किया है कि जब तक ये चलेगा हम पहुँचेंगे उसी रिश्ते से, मतलब इस रिश्ते से नहीं कि जैसे हम कोई ह्यूमन राइट्स वाले हैं या हम फैक्ट फाइंडिंग है या मीडिया है, हम वैसे पहुँचें जैसे हमारे रिश्ते में कोई हो जिसके साथ ये हुआ। ये कहने के लिए कि आप अकेले नहीं, आपके दर्द में बहुत लोग हैं जो शामिल हैं, हम माफ़ी मांगना चाहते हैं और हम वादा करते हैं कि आपके साथ हम रहेंगे, कुछ भी हो, आपकी इंसाफ की लड़ाई में या आपके ज़िंदगी के टूटे टुकड़ों को जोड़ने में, और हम आपकी कहानी बताएंगे। तो ये यात्रा, एक यात्रा से मैंने हमने शुरू किया उन्नीस सौ मतलब 2017 में, और अब वो रुक ही नहीं रहा है। मतलब पचास यात्राएं लगभग की हैं, क्योंकि lynching ही नहीं ख़त्म हो रहा।
हम्म।
और हम देख रहे हैं कि जगह जगह जहाँ हम जाएं बहुत क्रूरता, मतलब परिवार अब ये पूछने लगे हैं कि परिवार कहते हैं कि काश बस गोली मार देते, छुरा मार देते, इतना मतलब टॉर्चर करके तड़पा के क्यों मारा कि उसके आंखें निकालनी, उसके गुप्तांगों में पत्थर मांगे मारे, उस तरह का।
तड़पा के जी।
और पुलिस की जो भूमिका है, जो कभी भी उसको आ, मतलब वो lynching को अपराध नहीं मानते हुए जो मारा गया है उसी को ही अपराधी साबित करने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये जो दौर चल रहा है, मुझे लगता है कि आज़ादी के बाद ये सबसे ख़तरनाक दौर है सामाजिक रिश्तों के के संबंध में। और पर नफ़रत का जवाब हम नफ़रत से देंगे अगर, और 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 स्वाभाविक है कि लोग सोचें कि अब बहुत हो गया है, अब हम खड़े होके इसका जवाब देंगे। अगर हम उसी तरह का जवाब उनको देंगे तो नफ़रत ही गहरा होगा। अगर अंधेरा है, हम कहेंगे कि हम अंधेरे से लड़ के आपका भी अंधेरा कर देंगे, तो अंधेरा ही गहरा होगा। हम लोग जितना भी अंधेरा हो, आंधी तूफान के बीच में भी दिया जलाना और बाहर निकलना, और उसमें हिम्मत की बहुत ज़रूरत है। कोई भीड़ इकट्ठा होके पीट पीट के किसी को मारता है, उससे कोई, उसमें कोई बहादुरी नहीं है, वो तो कायरता है। उसके बीच में घुस के उसको रोकना, उस तरह की हिम्मत हमें दिखाने की ज़रूरत है।
हिंदुत्व को अगर हम देखें, आपने जिस तरह से पूरा उसको ट्रेस आउट किया है, उसके वायलेंस के मॉडल को, वो कोई एक मॉडल हिस्टोरिकल स्टेट को कॉपी नहीं कर रहा है। आपने बोला कि भाई वो पूरा का पूरा यूरोप जर्मनी में जो जूस के खिलाफ नरसंहार होता था, उसको भी उसने देखा। उसने अमेरिका में और मिडिवल यूरोप में जिस तरह से पब्लिक परफॉर्मेटिव जो लिंचिंग्स होती थी, उसको भी उसने अडॉप्ट किया।
lynching,
और आज की डेट में जो हम गज़ा में देख रहे हैं, जो फ़िलिस्तीन और उसमें जो डेमोलिशन और जो बुलडोज़र जस्टिस का जो पूरा वो है,
हाँ बिल्कुल, वो बुलडोज़र तो वो तो बिल्कुल ही उन्होंने वहाँ से लिया है।
वो लिया है।
हम्म,
तो ये एक, एक जिसे कहते हैं कि सिंथेसिस है किसका, कि जो हाईएस्ट फॉर्म ऑफ एट्रोसिटीज़ किसी एक माइनॉरिटी या माइनॉरिटीज़ के ख़िलाफ़ अलग-अलग लेवल्स पे, कि अभी तक वो आपकी वायलेंस साइकोलॉजिकल मॉब में, आपकी जो ओवरऑल कम्युनिटी की जो मान लीजिए क्षमता है उसको कम करने में, और आज की डेट में जो आपने पूरी ज़िंदगी में अपनी छोटी-छोटी पाई जोड़कर या आपकी जो एक जिसे कहते हैं ख़ानदानी जो एक विरासत है उसको तबाह कर कर,
ये
तो क्या ये कहना सही होगा कि हिंदुत्व का कोई कंपैरिजन इस वक्त?
ये बिल्कुल नहीं, हिंदुत्व ने मतलब उसकी जड़ें तो नाज़ी जर्मनी में हैं, वो तो स्पष्ट रूप से उन्होंने लिखा है, लेकिन इन सबसे भी उसने बहुत कुछ सीखा है।
जी।
एक आपने आपको और जोड़ना ज़रूरी है, वो है रोहिंग्या का, जो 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 म्यांमार में मुझे लगता है कि शायद सबसे नज़दीक एक्चुअली वो रहेगा।
रोहिंग्या, जी। म्यांमार में, जी। जी। जी, जी।
अ, मैं क्यों कह रहा हूँ, कई लोग कहते हैं कि क्या हम एक नरसंहार की दिशा में अग्रसर हो रहे हैं।
जी।
अ, मैं मानता हूँ कि सारे संकेत हैं कि अगर हम रोकें नहीं तो वहाँ हम पहुँच सकते हैं, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि कि नाज़ी जर्मनी जैसा नरसंहार 20 करोड़ लोगों को मतलब संभव ही नहीं है।
हम्म। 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 पॉसिबल जी।
आज के वक्त में वो चाहें या ना चाहें,
जैसा आपने बोला जो कॉस्ट है इवन छोटे Riots का वो इतना हाई है, और सिविल वॉर कैन not be
कि वो या ऑल्दो मणिपुर में जैसा सिविल वॉर किया है, वो सिविल वॉर की दिशा में भी हम लोग जा सकते हैं।
जा सकता है।
मुझे लगता है कि हिंदुस्तानी मुसलमान एक्चुअली जितना संयम उन्होंने रखा है इस सब के बीच में, यकीन रखा है सेक्युलर कॉन्स्टिट्यूशन में, सबसे कम एक्चुअली रेडिकलाइजेशन अगर किसी कम्युनिटी का है वो हिंदुस्तानी मुसलमान का है।
हम्म। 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 हम्म।
और तो वो और साथ में जो सेक्युलर नॉन मुस्लिम है, उन दोनों के जुड़ाव से देश अभी भी बचा है।
हम्म। हम्म।
म्यांमार या रोहिंग्या के क्या मुझे लगता है कि सिटीजनशिप, नागरिकता,
हम्म। हम्म।
गोलवलकर ने कहा था कि मुसलमान और क्रिश्चियन अगर इस देश में रहें तो वो दूसरे दर्जे के नागरिक के हैसियत से रहेंगे।
सतह के जी, नागरिक की तरह।
नागरिकता का मतलब क्या है? सिटीजनशिप, हैना आरेंट एक चिंतक हैं, उन्होंने कहा कि the right to have rights, हक रखने का हक। मुझे लग रहा है कि आज हम ऑलरेडी उस जगह में पहुंच गए हैं जहां मुसलमान अब इस देश में हक रखने का हक नहीं रख रहे हैं।
हम्म।
हम चाहें तो बुलडोज़र डाल देंगे, हम चाहेंगे तो हम ऐसा भाषण देंगे कि आपका नरसंहार हो जाए और कुछ होगा नहीं। मैं lynching कर दूँ, खुद ही वीडियो लूँगा अपने आप के मैं lynching ले रहा हूँ, फिर भी मुझे कोई सज़ा नहीं होगी।
हम्म, हम्म, हम्म। मतलब बिल्कुल ओपन है, कौन है जो परपेट्रेटर है, वो अपना सबूत अपने खिलाफ खुद ही वो कर रहा है, और उसके बावजूद वो जैसे मोनू मानेसर और ये सारे लोग,
तो ओपन फिर भी कर ये सब वो तो फेसबुक लाइव पे कर रहे हैं।
बताइए जी।
तो तो मुझे जो जो बहुत चिंता ये है कि हम लोग ऑलरेडी उस जगह में पहुंच गए हैं जहां हम लोग ने अपने मुस्लिम भाइयों और बहनों को उस जगह में पहुंचाया है जहां इंक्रीजिंगली मतलब बढ़ते हुए वो हक रखने का हक ही नहीं रख रहे हैं इस देश में।
हम्म।
और नरसंहार का तो वही रोहिंग्या का भी वही है कि वो नॉन, वहाँ तो घोषित तौर पे वो नॉन सिटीजन है, घोषित तौर पे मुसलमान नॉन सिटीजन नहीं है, लेकिन नागरिकता कानून और ये सारे तरीकों से हम लोग उनको उस जगह पे पहुंचाने की कोशिश आरएसएस और उनके समर्थक कर रहे हैं जहाँ पे वो हक नहीं रख रखेंगे, हक रखने के।
जी, जी। हम्म। हम्म। हम्म।
और बराबर के नागरिकता ही जो आइडिया ऑफ India की बात मैं कर रहा हूँ कि आप मुसलमान, हिंदू, आदिवासी, मैं मेरे पिताजी अरुणाचल प्रदेश के ऐसे जगह में थे जहाँ पे सिर्फ 200 लोग हैं जो एक भाषा बोलते हैं।
हम्म। हम्म।
वो 200 लोग अपनी भाषा, अपने रहने के तरीके में बराबर के हिंदुस्तानी के हक रखें। हम ऐसा देश बनाना चाह रहे थे। उस देश से हम बहुत दूर भटक रहे हैं। और ये सिर्फ मुसलमानों की समस्या नहीं है, ये उस हर व्यक्ति, उस हर नागरिक की जिम्मेदारी है जो चाहता था कि इस देश, ये मोहब्बत का देश हो, बराबरी का देश हो।
हम्म।
हम सब का ये फ़र्ज़ बनता है कि हम नफ़रत की इस राजनीति जो इस the idea of India itself को ख़त्म करने की कोशिश कर रही है, उसका हम सामना कर रहे हैं।
हम्म। मैं इस सवाल को इस कॉन्टेक्स्ट में पूछना चाहूँगा क्योंकि मैं पढ़ने लिखने से ताल्लुक़ रखता रहा हूँ, जे एन यू में रिसर्चर भी हूँ, फ़िलासफ़ी, पॉलिटिक्स, इकोनॉमिक्स में बैकग्राउंड है।
तो in my opinion, in all my readings, what has also failed is the lack of sufficient theorization of the human condition today.
जी।
तो वो जो, क्योंकि आपने बीच में काफ़ी ज़िक्र किया, आपने शुरू में बताया कि आपके ऊपर जो असरात हैं वो मार्क्स के भी हैं, गांधी के भी हैं और, और अंबेडकर के भी हैं।
<coughs> अंबेडकर के भी।
तो इसका मतलब कोई एक thinker was not sufficient to let you understand what you are witnessing today.
no.
और जब मैं एज अ मुस्लिम, अ, रीड कर रहा हूँ इन सबको भी, और इवन विद इन मुस्लिम जो ट्रेडिशन है और जितने थिंकर्स गुजरे हैं और उन्होंने कोशिश करी है, तो मैं भी उसी, अ, जिसे कहता हूँ, अ, उससे गुजर रहा हूँ कि हमारे पास इस वक्त कोई एक ऐसा फ्रेमवर्क नहीं है, Muslims non Muslims alike, India non India alike, क्योंकि दिस इज़ हैपनिंग एवरीवेयर।
बिल्कुल।
तो क्या ज़रूरत है कि फाउंडेशनल क्वेश्चंस को बहुत हम्बल तरीके से, बहुत जिसे कहते हैं एक मुहज़्ज़ब अंदाज में, ये जानते हुए कि हम डिफरेंट हैं और उसमें एक डिस्कशन हो।
नहीं, बहुत बहुत ही सही कहा आपने। मैं आइंस्टाइन आइंस्टाइन के परिवार ने एक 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 मतलब एक तंजीम बनाई है, आइंस्टाइन फॉरम, और उन्होंने पिछले साल मुझे बुलाया और इस बदलते वक्त में इसी तरह के सवाल, क्योंकि हम दुनिया भर में देख रहे हैं कि बड़ी संख्या में हर देश में आम लोग ऐसे नेता को चुन रहे हैं जिन जो हमें नफ़रत करना सिखा रहे हैं।
अच्छा, जी। अच्छा, जी। जी, जी। सिखा रहा है, जी।
ये सिर्फ हिंदुस्तान की समस्या नहीं है, देश भर की है।
नहीं।
तो मैंने एग्जैक्टली यही कहा कि बहुत तरीकों से हमें इसका सामना करना है, पर एक तरीका यह है कि हमें नई कल्पना, radical new imaginations for our future, ये है नहीं। मतलब आप विकल्प क्या दे रहे हैं, मतलब जो ऑल्टरनेटिव पार्टीज हैं उनका विकल्प क्या है, वो वो कैसा देश बनाना चाहते हैं।
इवन एकेडमी में भी जो काम हो रहा है, कांट ने क्या कहा, गांधी ने क्या कहा, मार्क्स ने क्या कहा, आज के कॉन्टेक्स्ट में न्यू थियराइजेशन की जो आपने शुरू में पॉलिटिकल विल बोला था ना, वो इंटेलेक्चुअल विल और इंटेलेक्चुअल एम्बिशन भी नहीं है। मैं
जी हाँ, और कहीं बहुत सिंपल शब्दों में कहूँ, जैसे मान लीजिए कि हमारी दुनिया कब टूटी।
हम्म।
एक तो जो बर्लिन वॉल के गिरने में, बर्लिन वॉल जब गिरा तो समाजवाद की जो पूरी कल्पना थी, एक बराबरी का समाज वो बन सकता है, वो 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 कल्पना टूट गई।
हम्म, हम्म। हम्म।
और बाबरी मस्जिद के गिरने में कि एक ऐसा ऐसा देश जहाँ पे हम एक दूसरे की इज्जत करें, हर मज़हब के लोग, वो टूट गया।
हम्म। हम्म।
और फिर तो मुझे लगता है कि एक तरह से वो जो बाबरी मस्जिद और बर्लिन वॉल की जो के जो पत्थर जो गिरे हुए हैं, उनमें से हमें दोबारा ढूंढना पड़ेगा कि मोहब्बत और बराबरी, इंसानियत का समाज कैसे बनाया जाए।
हम्म। जी।
पुराने नुस्खे सब कामयाब नहीं रहे हैं, हमें नए नई कल्पना करनी चाहिए। मैं जब बड़ा हो रहा था मैंने कहा कि हमें पूरा विश्वास था कि हम एक बेहतर देश और दुनिया बनाएंगे। आज नौजवानों को ये सपना देने देखने का अधिकार ही नहीं है, क्योंकि वो सपना ही कोई मतलब कोई क्लियर नहीं है।
हम्म। और मैं ये देखता हूँ कि आपने उस, उस पॉइंट में जब बोला कि आपके जो सारे साथी थे वो एक तरीके के, मतलब वो इम्प्रेशन उनके ऊपर ये था कि हम सब एक तरीके से एक आइडियल फॉर्म ऑफ उसमें बढ़ेंगे।
हम्म।
मैं आज देखता हूँ लोग, अ, वो सेंस ऑफ जिसे कहते हैं ना,
बिल्कुल, बिल्कुल ही, क्योंकि हम तो कि एक बराबरी और इंसानियत का समाज बनेगा, ये हमारा यकीन था, और जल्दी बनेगा और उसको बनाने में हमारी, हमारा हिस्सा रहेगा।
वो है ही नहीं। हम्म। अ, रोल रहेगा। हाँ जी।
ये तीनों यकीन आज नौजवानों को नहीं है।
जी, नहीं है। जी।
तो मुझे लगता है वो लौट, लौटाना ज़रूरी है।
होप पे काम करने की बहुत ज़रूरत
और लेकिन विकल्पों के बारे में भी दो चीज़ों के बहुत संक्षिप्त में कहना चाहता हूँ कि आज कहीं दुनिया के किसी कोने में ये संभव, मतलब कि आपका जो पड़ोसी है वो आपका जैसे दिखेगा, आपके जैसे भाषा बोलेगा या बोलेगी, आपके जैसे इबादत करेगा, आपके जैसे रहन सहन होगा, इसकी संभावना कम होती जा रही है। मतलब हम लोग एक ऐसी दुनिया, हिंदुस्तान तो ऐसा हमेशा था, लेकिन बाकी जगह नहीं थे।
है। ग्लोबलाइज कॉस्मोपॉलिटन।
बिल्कुल हर जगह में आपको हर किस्म के लोग होंगे। तो हम लोग जो हमसे अलग दिखता है, क्या हम उससे डरेंगे या उस, उस, उसको खतरा मानेंगे या उससे दोस्ती करेंगे?
हम्म।
अरे अरे इतना मज़ा आ रहा है, आप इस तरीके से करते हैं, हम ऐसे तरीके, हम मिलके कुछ और करें।
हम्म। हम्म। हम्म।
मतलब टॉलरेंस की बात, मतलब मैं आपको सहन करना नहीं, बढ़िया लग रहा है।
हम्म।
हिंदुस्तान, सईद नकवी पाकिस्तान गए, जो, तो उन्होंने मजाक में जब वापस आए कैसे लगा, बहुत अच्छा लगा, पर एक ही दिक्कत थी।
हम्म।
क्या दिक्कत थी? उन्होंने कहा टू मेनी मुस्लिम्स, क्योंकि कि, कि एक तरह से हम, हमें आदत है कि हम हर किस्म के लोग देखें, वो विविधता में हमें मज़ा आता है।
<laughs> हम्म। हम्म।
तो ये एक, एक सवाल है कि हमसे अलग जो लोग हैं उनके साथ हमारा रिश्ता कैसे होगा, ये दुनिया के सामने एक चुनौती है। पर दूसरी चुनौती ये है कि जो अर्थव्यवस्था अभी की है उसमें नौजवानों का कोई फ्यूचर नहीं है, जॉब्स नहीं है, और दुनिया भर में अब जॉब्स और एआई के आने के बाद और इसके बाद, मतलब most young people don't have a future to look forward to.
हम्म। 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 हम्म।
हम लोग ऐसी कल्पना हमें करना होगा कि हमने लॉकडाउन देखा जहाँ लोग मतलब बीमार पड़ रहे हैं, मर रहे हैं, कोई व्यवस्था सरकार की नहीं है। हम लोगों को ऐसा समाज बनाना होगा, एक नए समाज की कल्पना करनी होगी। यहाँ पे नोम चॉम्स्की ने कहा एक तरह से एक अच्छे समाज का की परिभाषा और बहुत simple. He said it is a society where we take care of each other. ऐसा समाज अच्छा समाज होगा जहाँ हम एक दूसरे का ख्याल रखें। बस इतनी सी बात है। आप तकलीफ़ों में हो, मैं आपका ख्याल रखूँगा, मैं तकलीफ़ में हूँ, मैं आप मेरा ख्याल रखें। पहलू खान के पीठ पे चाबुक लगे, मेरे पीठ पे दर्द उठे।
हम्म।
हाथरस में एक बच्ची का बलात्कार हो, मुझे लगे कि मेरी बच्ची का बलात्कार हुआ है।
हम्म।
ऐसा समाज हमें बनाना ज़रूरी है। और ये कल्पना मतलब आप कह रहे हैं कि अ, क्या मैं फाइनल एडवाइस दूँ, मेरा हक क्या है मैं एडवाइस दूँ, पर मैं बस दो चीज़ें कहना चाहूँ, बाकी कुछ ना हो एटलीस्ट बी काइंड, मतलब दिल में दर्द ज़रूर रखिए, मतलब दूसरे का दर्द अपना मानने की अपनी क्षमता को दबाइए नहीं।
हम्म। हम्म।
प्रॉफिट मोहम्मद
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
खुद की बात एक बताते हैं कि जब आप बहुत ज़्यादा नाइंसाफ़ी देखते हैं या दर्द देखते हैं तो आपका क्या फ़र्ज़ बनता है? तो कहा कि कम से कम दिल से महसूस करो, मतलब बुरा तो लगे आपको। फिर कुछ लोग जो और ज़्यादा करते हैं वो ज़ुबान से रिस्पॉन्ड करते हैं, मतलब उसके बारे में आवाज़ उठाते हैं।
हम्म। हम्म।
थोड़े से लोग हैं जो हाथ से रिस्पॉन्ड करते हैं, मतलब उसको बदलने की कोशिश।
हम्म। हम्म।
मेरी ये अपेक्षा नहीं है अपने देशवासियों के सब लोग हाथ से रिस्पॉन्ड करें या ज़ुबान से भी रिस्पॉन्ड करें, जितने करें उतनी अच्छी बात है। लेकिन ये अपेक्षा ज़रूरी है, ये उम्मीद ज़रूरी है कि हर एक जब किसी के साथ गलत हो रहा हो, आ, किसी के साथ lynching हो रहा हो, किसी के साथ बलात्कार हो रहा हो, कोई भूख से मर रहा हो, कोई बेघर हो, दर्द ज़रूर दिल में रखिए।
At least have the kindness. हम्म। हम्म। हम्म।
वो अगर होगा तो हम बाकी चीज़ें हो जाएंगी।
हम्म।
देश का एक बंटवारा हुआ, हमने देखा, एक लकीर खींची, अब हम लाखों बंटवारे देख रहे हैं दिलों के बीच में। तो हमें और उसका जवाब तो हमें आप अपने परिवार में देख रहे हैं, अपने दोस्तों में देख रहे हैं, उसका जवाब हम लोगों को देते रहना होगा।
ढूंढ।
दिल में नफ़रत नहीं आने दें, नाउमीदी भी ना आने दें, मोहब्बत के लिए जगह ढूंढ लें।
कारवान मोहब्बत, जैसा कि आपने वो नाम रखा।
यही यही तरीका है।
सवाल तो बहुत हैं, स्पेशली जो ये एंड में कि भाई सॉल्यूशंस क्या हो सकते हैं बोल्ड, इसमें तो मुझे लगता है कि एक नया episode होना चाहिए, क्योंकि ये असल में शुरुआत है एक नए बात की।
जी, एक नई बातचीत। हम्म,
तो इसी पे हम आपसे ये जो ये खूबसूरत गुफ्तगू हुई, समझने की, जानने की, आपका पूरा जो सफ़र है और आपका जो एक बहुत महत्वपूर्ण जो आपका कंट्रीब्यूशन है, उससे हमें सबको सीखने की ज़रूरत है कि ये ऐसा नहीं है। मैं कुरान के हवाले से और इस्लाम के हवाले से आपको ये ज़ाहिर करना चाहूँगा कि हमारे लिए from the perspective of Islamic philosophy and theory ये ज़रूरी है कि नेचुरल वे ऑफ लाइफ ये हो।
हम्म, जी, natural way of life.
Natural way of life ये हो कि आप हर वक्त, जैसा आपने एग्जाम्पल दिया कि इनजस्टिस के ख़िलाफ़, ये इनजस्टिस एक ये वायलेंस के फॉर्म में तो है ही, जो आपकी इकोनॉमिक जो इनइक्वालिटीज़ हैं, आपकी पॉलिटिकल इनइक्वालिटीज़ हैं, सबके बावजूद उसके वो कांस्टेंट जो स्ट्रगल है वो इनइक्विटीज़ के ख़िलाफ़ है।
जी।
और ये बड़ा अच्छा लगा आपसे जान के कि कहीं ना कहीं जो ये ओवरलैप्स होते हैं, यही हमारी वजह है और यही हमारी ज़रूरत है कि हम इन ओवरलैप्स के बेसिस पे एक सिविलाइजेशन कायम करने की कोशिश करें। तो बहुत बहुत शुक्रिया Harsh Mander साहब, और आगे मुझे लगता है इस तरह की कॉन्वर्जेशंस आपसे होती रहेंगी।
जी हाँ। जी, शुक्रिया।
बहुत बहुत शुक्रिया Nous पे आने के लिए।